हेलो हेलो हेलो, क्या हाल चाल, क्या हाल चाल, क्या हाल चाल। ऑडियो एंड वीडियो क्लियर है तो प्लीज एक बार थम्स अप कर दीजिए बेटा। Hello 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 hello, mic check mic check mic check, hello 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 hello, mic check mic check mic check, hello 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 hello. Audio and video clear है तो प्लीज एक बार थम्स अप कर दीजिए बेटा। Hello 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 hello, audio and video clear है तो प्लीज एक बार थम्स अप कर दीजिए। हेलो हेलो हेलो, आप सभी बच्चों को एमआर का बहुत बहुत नमस्कार। स्वागत है द सुपर एनर्जेटिक यकीन 2.0 बैच में। हाँ, सभी बच्चों का बहुत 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 स्वागत है द यकीन 2.0 बैच में। आप सभी बच्चों का बहुत बहुत स्वागत है। आज हम लोग पढ़ने वाले हैं ray optics का लेक्चर नंबर सेवन, ठीक है। हाँ, हैप्पी होली नहीं, आ, नीट का फॉर्म आ गया है। यूजीपीएम के सभी कार्यकर्ताओं को पूर्ण हर्षोल्लास के साथ सूचित किया जाता है कि नीट का फॉर्म आ गया है। कोई भी जल्दीबाजी में फॉर्म फिल ना करे, सारे इंस्ट्रक्शन बहुत अच्छे तरीके से पहले पढ़ ले और फॉर्म फिल करे। सारे यूजीपीएम के कार्यकर्ताओं को सूचित किया जाता है कि जल्दीबाजी में कोई गलती ना करे, डिटेल देख ले एक बार, फिर फॉर्म फिल करे। और घबराने की जरूरत नहीं है, एकदम मस्त रहे। और जिस चीज़ की तैयारी कर रहे थे, जितना मेहनत कर रहे थे, वो मेहनत सफल होने का दिन आ गया है। ना, डरने की क्या बात है। तुम क्या चाहते हो कि फॉर्म ही नहीं है, तुम तीन चार साल तक पढ़ते रहो, एकदम ट्रू यूजीपीएन हो तुम, है ना। सर कितना अच्छा होता, हम पढ़ते ही रहते, ऐसे नीट की तैयारी चलती रहती चलती रहती चलती रहती, फॉर्म ही नहीं आता। अरे फॉर्म आना तो अच्छी बात है, है ना, फॉर्म आना तो अच्छी बात है ना। हाँ, लेकिन उसके सारे डिटेल वगैरह पढ़ लेना। और सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन ये है कि जो भी एनसीईआरटी में करेक्शन हुए थे वो इस नीट के पेपर के लिए 23 के लिए नहीं है। 24 में क्या होगा नहीं होगा वो आगे की बात है। और करेक्शन ऐसे भी नहीं थे कि उसने ऑप्टिक्स हटा दिया हो या कोई एक चैप्टर गायब कर दिया हो जिससे आपको थोड़ा रिलीफ मिले। किसी चैप्टर से एक आध दो टॉपिक गायब करने से कोई रिलेवेंसी बनता नहीं है। ये फिजिक्स है और फिजिक्स में तो हर चीज कनेक्टेड है, इंटरकनेक्टेड है। अगर मान लो कल को काइनेमेटिक्स हटा दे बोले कि चलो फिजिक्स में काइनेमेटिक्स से कुछ नहीं आएगा, तो भी आपको काइनेमेटिक्स बहुत अच्छे से पढ़ना पड़ेगा, नहीं तो आप लॉज ऑफ मोशन नहीं सीख पाएंगे, वर्क एनर्जी पावर नहीं सीख पाएंगे, रोटेशन नहीं सीख पाएंगे, है ना। तो इन सब चीजों से ऊपर उठिए, ठीक है। और डर की बात ही नहीं है यार, डर की क्या बात है, वो तो जितना तुमने मेहनत किया है और आज तुम लाइव पढ़ रहे हो, इसका मतलब तुम्हारा बैकलॉग नहीं है, इतना मेहनत किया है तो उसका दिन आ गया है। हम्म, यूजीपीएम जिंदाबाद। चलिए तो आगे बढ़ते हैं। तो आज ऑप्टिक्स के लेक्चर नंबर 7 में हमारा गोल क्या होगा वो समझते हैं। तो सबसे पहले क्वेश्चंस ऑन लेंस, लेंस पे बहुत सारे सवाल हम सॉल्व करेंगे, कैसे कैसे क्वेश्चंस बनते हैं लेंस के इमेज फॉर्मेशन पे, मैग्निफिकेशन पे, बहुत डिफरेंट तरह के सवाल बनते हैं, वो करेंगे। उसके बाद कॉम्बिनेशन ऑफ लेंस के कंसेप्ट को समझेंगे। कॉम्बिनेशन ऑफ लेंस, बहुत सारे लेंस के कॉम्बिनेशन का फोकल लेंथ भी हम लोग निकालते हैं। मिरर का कॉम्बिनेशन नहीं करते लेकिन लेंस का कॉम्बिनेशन करते हैं। उसके बाद डिस्प्लेसमेंट मेथड के कंसेप्ट को समझेंगे। उसके बाद लेंस प्लस मिरर के कंसेप्ट को या लेंस प्लस मिरर के कॉम्बिनेशन से जो बनता है उसको कहते हैं सिल्वरिंग ऑफ लेंस। इसका बहुत इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है जिससे सवाल पूछे जाते हैं। फोकल लेंथ ही पूछता है कि लेंस को पोत दिया, जैसे तुम कहते हो ना सर इसमें पॉलिश नहीं किया है, तो हम पॉलिश करेंगे और फिर उस पर सवाल करेंगे, ठीक है, सिल्वरिंग ऑफ लेंस। फिर image formation, image due to, image due to, due to lens plus mirror, image due to lens plus mirror, lens plus mirror से जो इमेज फॉर्मेशन होगा उसके बारे में हम लोग पढ़ेंगे और फिर प्रिज्म के कंसेप्ट को पढ़ेंगे, ठीक है भाई। किसके कंसेप्ट को पढ़ेंगे हम लोग? प्रिज्म के कंसेप्ट को पढ़ेंगे कि प्रिज्म क्या होता है, प्रिज्म से डेविएशन क्या होता है, मैक्सिमम डेविएशन, मिनिमम डेविएशन क्या होता है, ये सारी चीजें हम लोग पढ़ेंगे, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले हम लोग रिवाइज कर लेते हैं लेंस का फॉर्मूला। तो एक काम करते हैं बेटा, लेंस एंड मिरर के फॉर्मूला को कंपेयर करके पढ़ते हैं। चलो फटाफट मिरर एंड लेंस के फॉर्मूला को कंपेयर करके पढ़ते हैं। सबसे पहले ऑब्जेक्ट एंड इमेज डिस्टेंस का फॉर्मूला तो one upon V plus one upon U is equal to one upon F. यहां पे फोकल लेंथ बेटा पॉजिटिव होता है किसका? कॉन्वेक्स का ना, कॉन्वेक्स मिरर का। एंड फोकल लेंथ निगेटिव होता है कॉनकेव मिरर का। सही बात है, सही बात है बेटा, छोटी बात है लेकिन इसको समझ लेना चाहिए। कॉनकेव मिरर का फोकल लेंथ क्या होता है? निगेटिव, और कॉन्वेक्स मिरर का फोकल लेंथ क्या होता है? पॉजिटिव। रियल ऑब्जेक्ट चाहे कहीं भी रखो, ऑब्जेक्ट डिस्टेंस निगेटिव ही होगा। रियल ऑब्जेक्ट के लिए ऑब्जेक्ट डिस्टेंस निगेटिव ही होगा।
वी अगर रियल इमेज बना है तो we negative होगा, रियल इमेज बना है तो we negative होगा, और अगर वर्चुअल इमेज बना है तो वी पॉजिटिव होगा। V and U will be positive for virtual image. Virtual image कहां बनेगा? मिरर के पीछे, और मिरर के पीछे जब चले जाएंगे तो इंसिडेंट रे के डायरेक्शन में जाके मेजर करेंगे। मैग्निफिकेशन का फॉर्मूला, ट्रांसवर्स मैग्निफिकेशन का फॉर्मूला होता है हाइट ऑफ इमेज बटा height of object is equal to minus V by U. अगर मैग्निफिकेशन तुम्हारा पॉजिटिव है मतलब वो कैसा इमेज है? वर्चुअल, वर्चुअल इमेज है, वर्चुअल इमेज है। और अगर मैग्निफिकेशन निगेटिव है तो रियल इमेज है। बस इतनी सी बात आपको याद रखना है। उसके बाद ट्रांसवर्स मैग्निफिकेशन का फॉर्मूला यहां तो लिखा तो है, सही तो है, यहीं पे पूरा कर देते, एफ बटा एफ माइनस यू और एफ माइनस we बटा एफ, यही आया था। लॉन्गिट्यूडनल मैग्निफिकेशन हो जाता है ट्रांसवर्स मैग्निफिकेशन का whole square, that is D V by D U. यहां पे फोकल लेंथ का फॉर्मूला होता है आर बाई टू। भाई साहब क्लियर है क्या सब कुछ? सर ये काम की चीज लिखी है आपने, अच्छा। और पिछले तीन चार दिन से जो पढ़ा रहा था वो सब कुछ फालतू था, है ना? बढ़िया सर, एक जगह लिख दिया सर, अच्छा लग रहा है, देखो सारी बातें हैं इसमें, अच्छा। हम्म, हम्म, देखिए अब लेंस की बात करेंगे तो लेंस में ध्यान से समझिए, पहले लेंस मेकर फॉर्मूला होता है, मतलब फोकल लेंथ का, म्यू लेंस की मीडी-, अ, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, मीडियम की refractive index minus one, one upon पहले रिफ्रैक्टिंग सरफेस का रेडियस ऑफ कर्वेचर, फिर दूसरे रिफ्रैक्टिंग सरफेस का रेडियस ऑफ कर्वेचर। <clears throat> ये आ गया आपका फोकल लेंथ का फॉर्मूला, ठीक है, ये आ गया आपका फोकल लेंथ का फॉर्मूला। क्लियर है बेटा? ये आ गया फोकल लेंथ का फॉर्मूला। ध्यान से देखिएगा, ध्यान से देखिएगा, one upon V minus one upon U is equal to one upon F. ये है आपका लेंस में का main formula. Focal length will be positive for convex lens and focal length will be negative for concave lens. Convex lens को डाइवर्जिंग लेंस भी कहते हैं, कॉनकेव लेंस को डाइवर्जिंग लेंस भी हम लोग कहते हैं। क्या कहते हैं? कॉन, <clears throat> कॉनकेव लेंस को हम लोग डाइवर्जिंग लेंस भी कहते हैं। यहां पर ध्यान से देखिएगा, ध्यान से देखिएगा बेटा, बहुत अच्छे से समझने की कोशिश करिएगा, ध्यान से देखिएगा, बहुत अच्छे से समझने की कोशिश करिएगा। इसमें जो मैग्निफिकेशन का फॉर्मूला होता है, ट्रांसवर्स मैग्निफिकेशन, वो का height of image divided by height of object is equal to simple V by U. इसमें माइनस वी बाई यू हम नहीं लिखते, इज इक्वल टू एफ बटा एफ प्लस यू आया था और F minus V by F ही आया था। ये टर्म वही आया था, लेकिन ये टर्म थोड़ा सा क्या आया था, अलग आया था। इसमें भी वही चीज होता है, मैग्निफिकेशन अगर आपका पॉजिटिव है तो वर्चुअल इमेज होगा, वर्चुअल इमेज होगा, और मैग्निफिकेशन आपका निगेटिव है तो रियल इमेज होगा, रियल इमेज होगा। क्लियर है ये बात? आ, बाई कॉन्वेक्स लेंस का फोकल लेंथ होता है F is equal to R बटा two mu minus one. Plano convex का फोकल लेंथ होता है, प्लेनो कॉन्वेक्स लेंस का फोकल लेंथ होता है आर बटा म्यू माइनस वन। सही है क्या? सही है रे? आधा होता है फोकल लेंथ, हाँ एकदम सही है। क्या क्लियर लिखा है बता दो सारी चीजें, सारी चीजें क्लियर है, एकदम सही लिखा हुआ है। You positive कैसे वर्चुअल इमेज का? सोम पांडे, ये बेटा सात दिन तुम पीछे चल रहे हो, थोड़ा सात दिन पीछे जाओ, सॉरी सात दिन तुम आगे चल रहे हो, और जरूरत से ज्यादा आगे चलना ठीक नहीं होता। लेक्चर एक देख के आओ, लेक्चर एक देख के आओ। U positive for the virtual object, yes, ठीक है, क्लियर है ये बातें। इमेज फॉर्मेशन का डायग्राम बना के सब कुछ मैंने क्लियरली बता दिया था। अब आइए यहां पे सवाल देखते हैं, अब आइए यहां पे सवाल देखते हैं। अब biconvex lens has a radius of curvature of the magnitude 20 centimetre. क्या है? Biconvex lens has radius of curvature of magnitude 20 centimetre. Radius of curvature तुम्हारा 20 सेंटीमीटर दिया है। कैसा लेंस है? बाई कॉन्वेक्स। बाई कॉन्वेक्स मतलब ये वाला लेंस है। Which one of the following option describe the best image formed of an object of height 2 centimeter placed at 30 centimeter from the lens? Lens से 30 सेंटीमीटर पर ऑब्जेक्ट रखा है तो u बराबर हो गया माइनस तीस और तुम्हारा हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट हो जाएगा 2 सेंटीमीटर। हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट 2 सेंटीमीटर। तो बोला कि which of the following option is correct, real, virtual, virtual, real, कैसा इमेज बनेगा, इन्वर्टेड होगा, कैसा होगा, किस तरह का होगा। तो सबसे पहली बात हमें फोकस निकालना पड़ेगा। इस सवाल में फोकल लेंथ कितना है, रेडियस ऑफ कर्वेचर से थोड़ी ना हो पाएगा सवाल, क्योंकि जब आप मिरर फॉर्मूला लगाओगे, इमेज का लोकेशन देखोगे, तो one upon V minus one upon U is equal to one upon F, ये फॉर्मूला होगा जी सरकार। अब इसमें फोकल लेंथ निकालो। सर फोकल लेंथ तो पता ही नहीं। Biconvex lens has radius of curvature 20 centimetre, तो फोकल लेंथ, आ, आर बाई टू करते क्या? आर बाई टू करते, F is equal to R by two करते क्या?
क्या है फोकल लेंथ की वैल्यू बताना, आंसर बता रहा डायरेक्ट, एकदम चमन चोमू है। फोकल लेंथ पता ही नहीं, सीधा आंसर। सबसे पहले फोकल लेंथ क्या होगा उस पर चर्चा करो। नो, नहीं कर सकते तो क्या करो फोकल लेंथ? तो ध्यान से देखो, एक्चुअल में फोकल लेंथ बराबर आर ही होगा। सर ये तो नई बात बताई, नहीं, कल मैंने लास्ट लेक्चर में समझाया था कि अगर ग्लास का लेंस हो जिसकी refractive index three by two हो तो फोकल लेंथ बराबर होता है आर बटा टू म्यू माइनस वन। अगर इसको थ्री बाई टू रखो, थ्री बाई टू में से एक घटाओगे, थ्री बाई टू में से एक घटाओगे हाफ आएगा, हाफ से टू कट जाएगा, ये आर आएगा। सर यहां पे तो ग्लास लेंस लिखा ही नहीं। जब लेंस का मीडियम कुछ ना लिखा हो, सिंपल बाई कन्वेक्स लेंस लिखा है, तो उसको ग्लास लेंस ही अपन अज्यूम करके चलेंगे। ये एक यहां पे हिडन फैक्ट था, कुछ ना लिखा हो तो हम उसको ग्लास लेंस मानेंगे, और ग्लास लेंस का जो फोकल लेंथ होता है वो रेडियस ऑफ कर्वेचर के बराबर होता है। ग्लास लेंस का जो फोकल लेंथ होता है वो रेडियस ऑफ कर्वेचर के बराबर होता है। तो यहां पे रेडियस ऑफ कर्वेचर होगा आपका प्लस ट्वेंटी, तो वन अपॉन वी, यू की वैल्यू माइनस थर्टी, तो यू की वैल्यू माइनस थर्टी रखोगे तो minus minus plus one upon thirty is equal to one upon twenty, क्योंकि फोकल लेंथ यहां पे पॉजिटिव आएगा। तो one upon V is equal to लिखोगे one upon twenty minus one upon thirty. LCM ले लो तुम साठ, तो बीस तिहाई साठ तीन, तीन दूना साठ दो, तो यह आ जाएगा तुम्हारा एक बटा सिक्सटी। तो v is equal to आ रहा तुम्हारा सिक्सटी सेंटीमीटर। और ये v कैसा है? पॉजिटिव। पॉजिटिव मतलब कहां बनेगा इमेज? उस तरफ, यहां बनेगा इमेज तुम्हारा। और इधर इमेज बनता है तो रियल इमेज बनता है, है ना, लेंस है ना, मिरर थोड़ी ना है, तो तुम्हारा रियल इमेज बनेगा। और, अ, v हो गया सिक्सटी सेंटीमीटर। ट्रांसवर्स मैग्निफिकेशन होता है height of image but height of object तुम्हारा दे दिया है दो centimetre is equal to v की वैल्यू सिक्सटी और u की वैल्यू तुम्हारा है थर्टी, तो ये कैंसिल होगा टू, हाइट ऑफ इमेज आ जाएगा चार सेंटीमीटर। तो real inverted and four centimetre का बनेगा, real inverted and four centimetre, real inverted and height four centimetre, D answer आ रहा। रियल बनेगा, इन्वर्टेड बनेगा और हाइट फोर सेंटीमीटर बनेगा। मैं तुम्हें एक और लॉजिक से बताता हूं। जैसे फोकल लेंथ हमें पता चल गया बीस है, फोकल लेंथ हमें पता चल गया रेडियस ऑफ कर्वेचर के बराबर फोकल लेंथ है मतलब बीस है, और ऑब्जेक्ट को तीस पे रखा है मतलब एफ और टू एफ के बीच रखा है। जब भी ऑब्जेक्ट को एफ और टू एफ के बीच में रखते हैं तो इमेज जो मेरा बनेगा टू एफ और इंफिनिटी के बीच में बनेगा। तो two F F two F और इंफिनिटी के बीच में बनेगा, मतलब यह है कि उल्टा बनेगा, बड़ा बनेगा। तो इस चारों ऑप्शन में से एक ही ऑप्शन बिना कैलकुलेशन के आप टिक कर सकते हैं कि रियल बन रहा है, इन्वर्टेड बन रहा है, हाइट फोर सेंटीमीटर बन रहा है। मतलब यहाँ पे एक छोटा सा एम आर स्टार तुम कह सकते हो, एक छोटा सा एम आर स्टार कह सकते हो कि यहाँ पे जो यू है वो ग्रेटर देन फोकल लेंथ है। फोकल लेंथ तुम्हारा 20 है और ऑब्जेक्ट को 30 पे रखा है। अगर ऑब्जेक्ट को फोकल लेंथ के उधर रखा है तो उसके इस तरफ इमेज बनेगा। शुभांगिनी देश खींची थी, क्या नाम है तेरा? शुभांगिनी देश खींची थी, ए शुभांगिनी देश खींची थी। इन्वर्टेड कैसे बना ये कैसे पता चलेगा? एकदम घनघोर गधे बेवकूफ नालायक, क्या सिखाया था कल इमेज फॉर्मेशन, उसको घोला बना के पी गए हो क्या? घोला बना के पी गए हो क्या? बुद्धिहीन बालक खींची थी। देख इधर, ये फोकस है, ये टू टाइम्स ऑफ फोकस है, यहां पे ये एफ है, यहां पे टू एफ है। तुमको जो इमेज फॉर्मेशन कराया गया था कल, उसमें ये बताया गया था कि अगर ऑब्जेक्ट टू एफ पर है तो इमेज भी टू एफ पे इन्वर्टेड एंड रियल बनेगा, इस तरफ लेंस है ये। अब धीरे धीरे यहां पे समझो कि अगर मैं इसको इस तरफ रखता हूं, इन्फिनिटी एंड टू एफ के बीच में रखता हूं, तो इमेज तुम्हारा एफ और टू एफ के बीच में ये बनेगा। अगर मैं इसको इन्फिनिटी पे रखता हूं तो इमेज फोकस पे बनेगा। देख, अगर ऑब्जेक्ट को मैं इन्फिनिटी पे रखता हूं तो इमेज फोकस पे बनेगा। अगर ऑब्जेक्ट को मैं इन्फिनिटी और फोकस के बीच लाता हूं तो ये इमेज एफ और टू एफ के बीच जाएगा। अगर ऑब्जेक्ट को मैं टू एफ पे रखूंगा तो इमेज टू एफ पे बनेगा। अगर ऑब्जेक्ट टू एफ और एफ के बीच रखूंगा तो इमेज टू एफ और इन्फिनिटी के बीच बनेगा। अगर ऑब्जेक्ट को एफ पे रखूंगा तो इमेज इन्फिनिटी पे बनेगा। और अगर ऑब्जेक्ट को मैं फोकस और पोल के बीच में रखूं तो इमेज तुम्हारा इधर बनेगा। खींची थी, खींची थी। देख इधर बेटा, ऐसे मत करो, ऐसे मत करो। क्या ये सारी चीजें आपको याद है जो मैंने अभी बताया? लिख दूं क्या यार, गजब हो तुम लोग। ऑब्जेक्ट पोजीशन, इमेज पोजीशन, खींची थी ऑब्जेक्ट इंफिनिटी पे, और जबकि ये कॉनकेव मिरर जैसा होता है तो याद होना तो लाजमी है, लेकिन तुम तो हो खींची थी। ऑब्जेक्ट इंफिनिटी पे तो इमेज फोकस पे, खींची थी। और ऑब्जेक्ट इंफिनिटी infinity and two F के बीच में, तो इमेज बनेगा एफ एंड टू एफ के बीच में, between F and two F. Object two F पे तो इमेज टू एफ पे, object between two F and F तो इमेज होगा between two F and infinity, infinity. At focus image is at infinity, infinity, infinity. और इन तीनों ही केस में इन्वर्टेड एंड रियल इमेज बनेगा लेंस के उस तरफ। अब ये हम सवाल देखें तो इसमें डायरेक्टली हमें पता चल गया कि फोकल लेंथ इसका 20 है और ऑब्जेक्ट को 30 पे रखा है, तो ऑब्वियस सी बात है इमेज यहां पे 2f और इन्फिनिटी के बीच में बनेगा, और जैसे जैसे इमेज दूर जाता जाता है बड़ा इमेज बनता है, तो मैग्नीफाइड इमेज बनेगा, तो ऑब्जेक्ट की हाइट से बड़ा इमेज बनेगा, इन्वर्टेड बनेगा, रियल बनेगा। लेंस के लिए जब ऑब्जेक्ट f या 2f और f के बीच में या 2f पे या इधर कहीं भी इधर ऑब्जेक्ट हो उसका रियल इमेज ही बनता है। वर्चुअल इमेज तब बनता है जब फोकस और ऑप्टिकल सेंटर के बीच ऑब्जेक्ट हो। खींची थी। चलिए आगे बढ़ते हैं। इधर देखिए, अच्छे से समझिए सवाल को। और concave mirror of focal length F one, चलो मिरर है ये, कोई बात नहीं। Concave mirror of focal length F one, ये कॉनकेव मिरर है जिसकी फोकल लेंथ F one, placed at a distance d from a convex lens of focal length f2. D distance पर रखा है कॉन्वेक्स लेंस, तो लेंस को इधर रखूं कि इधर रखूं, किधर रखूं? लेंस से d distance है मिरर का। पहले सवाल पर और बताओ, लेंस को उधर रखूं कि इधर रखूं? Concave mirror of focal length f1, mirror of focal length f1 placed at a d from a convex lens of focal length f2, convex lens of focal length f2, a beam of light coming from infinity and falling on the lens. Beam of light <clears throat> coming from infinity and falling on the convex lens. Beam of light coming from infinity मतलब infinity से आ रहा है और लेंस पे फॉल किया, तो इस लेंस के फोकस पे जाके फॉल करेगा, मतलब यहां से F2 पे जाके कन्वर्ज करेगा, क्योंकि कन्वर्जिंग लेंस है ये, वो तो पक्की बात है। And concave mirror combination return to infinity, then the distance d must be equal to, d must be equal to. तो चलो इसको हटा देते हैं क्योंकि हमें इधर ही रखना पड़ेगा लेंस। इधर क्यों रखना पड़ेगा? क्योंकि इधर लेंस रखने का कोई लॉजिक नहीं है। सर क्यों नहीं है? क्योंकि मान लो इस लेंस पर लाइट आया तो इस तो पॉलिश्ड है, तो सर पॉलिश्ड का क्या मतलब है? क्योंकि ये एक कोई मतलब रिफ्लेक्टिंग सरफेस की तरह बिहेव नहीं करेगा, पॉलिश्ड है ना, पॉलिश्ड वाला सरफेस रिफ्लेक्टिंग नहीं होता, अंदर वाला रिफ्लेक्टिंग होता है, तो ये ठीक है, ठीक है भाई। <clears throat> तो ये कॉम्बिनेशन बन गया, ये आपका लेंस, ये आपका लेंस और ये है बेटा मिरर। बढ़िया सवाल है, बढ़िया सवाल है, जरा समझिएगा। A concave mirror of focal length f1, concave mirror of focal length f1 placed at a distance d from the convex lens, at a distance d from the convex lens, focal length f2, f2, a beam of light coming from infinity falling on the convex lens and concave mirror combination return to infinity, then the distance d must be equal to. तो जो भी पैरेलल रे आएगा लेंस इंटरैक्ट करने के बाद क्या लेंस के फोकस पे कन्वर्ज करेगा? हाँ। अब लेंस के फोकस पे कन्वर्ज करके मान लो ये इधर जा रहा, अपने पाथ को कंटिन्यू कर रहा, तो वो बोला है कि फिर से वो इंफिनिटी पे रिटर्न हो गया, तो फिर से इंफिनिटी पे तभी रिटर्न होगा जब इस लाइन पर आके इसी पर ये रिफ्लेक्ट हो जाए, मतलब ये नॉर्मल इंसिडेंट हो। और मिरर पे नॉर्मल इंसिडेंट कब होता है? जब वो रेडियस ऑफ कर्वेचर से जाता है, मतलब सेंटर से, सी से जब जाएगा, सी से जाएगा तो कॉन्केव मिरर से या कॉन्केव मिरर के पोल से ये डिस्टेंस टू एफ वन होना चाहिए। तो डी बराबर हो गया F two plus two F one. अगर ऐसा कोई ऑप्शन आ रहा तो आंसर आएगा डी बराबर F two plus two F one, D बराबर F two plus two F one, A is your correct answer. कोई भी चीज अपने पाथ को कब रीट्रेस करेगा? अपने पाथ को तभी रीट्रेस करेगा जब सेकेंड इंस्ट्रूमेंट पर वो नॉर्मली इंसिडेंट करे। आई जीरो हो तभी तो आर जीरो आएगा। ध्यान देने वाली बात है, आई जीरो हो तभी तो आर जीरो आएगा, और आर जीरो होगा तभी तो अपने पाथ को रीट्रेस करेगा। समझ आया क्या? समझ में आया क्या? एक छोटा सा सवाल बनाता हूं, देख, मान ले बेटा ये प्लेन मिरर है, तुम्हारी बुद्धि को देखना चाहता हूं मैं, और ये है तुम्हारा एक convex lens, convex lens of focal length 50 centimetre, ये है डी। <coughs> यहां पे मैंने ऑब्जेक्ट रखा u from the lens, find u, find u so that image will be formed at the place of object.
at the place of object. मुझे इस यू की वैल्यू बताओ कि इसको कहां पर रखूं मैं ताकि जहां पे ऑब्जेक्ट है वहीं पे इमेज बने। Due to, due to convex lens plus plane mirror combination, due to convex lens and plane mirror combination, due to convex lens and plane mirror combination. चलो, due to convex lens and plane mirror combination. चलो चलो, फाइंड यू, यहां पे सवाल देखिएगा please. Find u, find u so that image will be formed, image will be, will be formed at a place of object due to convex lens and plane mirror combination. हम्म, बताइए प्लीज। मैं इसको कॉपी कर रहा हूं ना रे, बताइए प्लीज। अब देखना यहां पे सोचने वाली बात है कि अगर मैं इस u को फोकस के बराबर रख दूं, ये जो u है उसको फोकल लेंथ के बराबर रखूं, तो जब भी ऑब्जेक्ट फोकस पे होगा तो इंसिडेंट रे फोकस से चल रहा होगा, तो लेंस से इंटरेक्ट करने के बाद वो पैरेलल हो जाएगा। लेंस से इंटरेक्ट करने के बाद वो क्या हो जाएगा, पैरेलल हो जाएगा। और पैरेलल रे चाहे प्लेन मिरर कहीं भी रखो, उससे अगर नॉर्मली इंसिडेंट कर रहा तो नॉर्मली रिफ्लेक्ट होगा, इसी लाइन पे वापस आ जाएगा। और अगर इस लाइन पे वापस आके यहां पे मिला तो ये अपने पाथ को रिट्रेस करके फिर से इमेज यहीं पे बनाएगा। देखो इमेज यहीं पे बनाएगा। तो भाई इस डी से तो कोई फर्क ही नहीं पड़ता, इस डी से तो कोई फर्क ही नहीं पड़ता। जरा देखिए समझिए, तो u बराबर simple 50 centimetre is your correct answer, खत्म। अब ये वाला सवाल और वो वाला सवाल ऑलमोस्ट थोड़ा सा सिमिलर तरीके का है, थोड़ा सा सिमिलर तरीके का है, समझने की कोशिश करिए, समझने की कोशिश करिए। अगर मैं इसको फोकस पे रखूंगा, u को f के बराबर रखूंगा, तो u is incident ray है, रिफ्लेक्शन के बाद पैरेलल हो जाएगा, और पैरेलल रे इस प्लेन मिरर पर आई जीरो पे नॉर्मली इंसिडेंट करेगा तो नॉर्मली रिफ्लेक्ट होगा। तो जहां से इंसिडेंट रे चला था, इससे अगर ये पैरेलल रे यहां से रिफ्लेक्ट होके आया तो ये पैरेलल रे लेंस इंटरेक्ट करने के बाद इसके फोकस पे जाके फिर से कन्वर्ज कर जाएगा, तो फिर यही इमेज बनेगा।
मिरर से रिट्रेस कैसे होगा यार? इसका बी गलत है, ए ही होगा। भाग जा बहुत तेजी से, नहीं तो लात घुसा इतना मारूंगा उठ नहीं पाएगा। समझे नहीं? अगर मान लो ये ऑब्जेक्ट फोकस पे है, <clears throat> मैं केस लेके चल रहा हूं फोकस पे, तो फोकस से जो इंसिडेंट रे गया है वो इंटरेक्शन के बाद पैरेलल हो जाएगा। अब मान लो ये प्लेन मिरर है, प्लेन मिरर पे ये सीधा लाइट जा रहा, तो इसी लाइन पे रिफ्लेक्ट हो जाएगा। हाँ सर, इसी लाइन पे रिफ्लेक्ट हो जाएगा। अब जो पैरेलल रे रिफ्लेक्ट होकर यहां आ रहा, आ रहा, आ रहा, इस लेंस से इंटरेक्शन के बाद क्या वो फोकस पे कन्वर्ज करेगा? जो रे फोकस से आ रहा होता है लेंस से इंटरेक्ट करने के बाद पैरेलल हो जाता है, और जो रे पैरेलल आ रहा होता है इंटरेक्ट करने के बाद फोकस पे आ जाता है। ये कहानी है सिंपल सी, ये कहानी है सिंपल सी। लास्ट क्वेश्चन में सी क्यों नहीं आएगा समझा देता हूं बेटा, सी क्यों नहीं आएगा मैं बताता हूं। देख, ये बोला है लेंस है और ये कॉनकेव मिरर है, जो रे पैरेलल आया है लेंस इंटरेक्ट करके इसके फोकस से जाएगा, इसका फोकस है F2, तो F2 से गया। और तुम कह रहे हो कि यहां से ये भी F1 के बराबर है, तभी तो ये D बराबर F1 plus F2 आएगा, ये F1 के बराबर है। तो जो रे यहां पे फोकस से जाएगा तो लेंस इंटरेक्ट करने के बाद पैरेलल हो जाएगा, हाँ, और पैरेलल रे जब यहां से रिफ्लेक्ट होके आएगा वो फिर लेंस इंटरेक्ट करने के बाद इसके फोकस पे कन्वर्ज होगा, तो इसके फोकस पे इमेज बनेगा ना। पैरेलल रिट्रेस थोड़ी ना किया आपने पाथ को। अच्छा सवाल है, समझ लो, थोड़ा सा समझ लो, मैं आराम से बताता हूं। जैसे मान लो कि ये लेंस है और ये मिरर है, तुम कह रहे हो कि सर ये जो डी डिस्टेंस है ना ये F2 plus F1 होगा, ठीक है, मैंने मान लिया यहां से यहां तक ये F1 है और इस पॉइंट से मिरर का फोकल लेंथ F2 distance है। अब ये जो पैरेलल रे आएगा वो कहां जाएगा वो बताओ। तो पैरेलल रे जब भी लेंस इंटरेक्ट करता है तो लेंस के फोकस पे कन्वर्ज करता है, तो लेंस के फोकस पे कन्वर्ज किया, अब ये कन्वर्ज करके यहां पे रिफ्रैक्टेड रे जा रहा है। अब तुम कह रहे हो कि इस मिरर के फोकस से ही पास किया, यहां तक F2 है। अगर मिरर के फोकस से कोई रे आ रहा होगा, मिरर से इंटरेक्ट करने के बाद वो पैरेलल हो जाएगा, यही तो हमने पढ़ा है। हाँ सर, फोकस से जो रे पास करता है वो पैरेलल हो जाता है, ये पैरेलल रे आ गया। अब ये पैरेलल रे इसके लेंस से इंटरेक्ट करेगा, तो पैरेलल रे लेंस से इंटरेक्ट करने के बाद इसके फोकस पे कन्वर्ज करता है, तो इमेज यहां बनेगा। जबकि ये क्या बोला है कि रे अपने पाथ को पूरा रिट्रेस करके लेंस से पैरेलल हो जाना चाहिए। तो अगर ये टू एफ टू होगा तो सेंटर ऑफ कर्वेचर होगा, और सेंटर ऑफ कर्वेचर से जो रेज आता है वो उसी लाइन पर रिफ्लेक्ट होता है। अब इसी लाइन पर रिफ्लेक्ट होगा तो यहां से F2 से पास करेगा, और F2 से अगर, अ, यहां से इस सेंटर से पास करेगा जो लेंस का फोकस होगा, लेंस के फोकस से जब ये रिटर्न होगा तो इसके बाद ये पैरेलल हो जाएगा।
यहां पे देखो, अगर ये इस पॉइंट से इंसिडेंट, अ, रिफ्रैक्टेड रे आया था, फिर यहां गया, इस पे रिफ्लेक्ट होके आया, तो जो रे F2 के लेंस से फोकस से आ रहा होगा, इससे रिफ-, रिफ्रैक्शन के बाद पैरेलल हो जाएगा। तो देखो पैरेलल वापस चला गया, ठीक है। तो यहां से यहां का डिस्टेंस F2 और यहां से यहां का डिस्टेंस 2F1, तो टोटल हो जाएगा F2 plus 2F1, total हो जाएगा F2 plus 2, total distance यहां से यहां का डिस्टेंस पूछा है। क्लियर है? क्लियर है? ये वाला समझ में आया? नेक्स्ट देखिए please, when a biconvex lens of glass having refractive index 1.47, when the biconvex lens of glass having refractive index 1.47 is dipped in a liquid, it acts as a plane sheet of glass. This implies that the liquid must have refractive index equal to the glass. कोई भी लेंस लेंस की तरह बिहेव ना करके सिर्फ ग्लास सीट की तरह कब बिहेव करेगा? वो ग्लास सीट की तरह इस तब बिहेव करेगा जब मीडियम की रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ग्लास के लेंस के रिफ्रैक्टिव इंडेक्स के बराबर हो जाए। सवाल पर यह बहुत लॉजिकल और कंसेप्चुअल सवाल है। अब biconvex lens, biconvex lens of glass having refractive index 1.47, of glass having refractive index 1.47, 1.47 dipped in a liquid, it acts as a plane sheet of glass. This implies that liquid must have refractive index. मैंने आपको बताया था कि कन्वर्जिंग लेंस डाइवर्जिंग लेंस की तरह बिहेव करने लग जाता है, कॉन्वेक्स लेंस कॉन्केव लेंस की तरह बिहेव करने लग जाता है अगर मीडियम की रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ज्यादा हो तो। अगर मीडियम की और लेंस की रिफ्रैक्टिव इंडेक्स बराबर हो जाए तो ग्लास सीट की तरह बिहेव करने लग जाता है। क्लियर है क्या ये बात? क्लियर है क्या ये बात? नेक्स्ट देखिए, a converging beam of rays incident on the diverging lens. अब सुनो, converging beam of rays is incident on the diverging lens, मतलब ये डाइवर्जिंग लेंस है, ये डाइवर्जिंग लेंस है, इस पे कोई कन्वर्जिंग बीम ऐसे फॉल कर रहा, कन्वर्जिंग बीम ऐसे। अब ये कन्वर्जिंग बीम जब फॉल कर रहा होता है तो रियल ऑब्जेक्ट होता है कि वर्चुअल ऑब्जेक्ट? Virtual object. अब पढ़ो सवाल को अच्छे से। Converging beam of rays incident on the diverging lens, ये डाइवर्जिंग लेंस है, have, uh, having passed through the lens and rays intersect at a point 15 centimeter from the lens. जब इससे पास किया तो यहां से कहीं यहां से कहीं डाइवर्ज होके, थोड़ा डाइवर्ज होगा ना, ये डाइवर्जिंग लेंस है, डाइवर्ज होके कहीं 15 सेंटीमीटर पर इंटरसेक्ट कर रहा है। 15 centimetre from the lens on the opposite side. If the lens is removed then point where the rays meet will be move 5 centimetre closer the lens. अगर मैं इस लेंस को हटा दूं तो वास्तविकता में ये दोनों रे यहां पे मिलते हुए दिखाई दे रहे हैं, जो इससे 5 सेंटीमीटर कम है, इससे 5 सेंटीमीटर कम है, मतलब इस पोजीशन से 10 सेंटीमीटर पे मिल रहे होंगे। Then the focal length of lenses, एक बार खुद करो, बढ़िया सवाल है। तुम ऐसे सवाल में ही फंसते हो और कहते हो कि सर सवाल नहीं हो रहा है। मैं फिर से एक बार डायग्राम बनाता हूं, अच्छे से समझाता हूं बेटा, सुनो। ये कह रहा है कि एक डाइवर्जिंग लेंस है, इस डाइवर्जिंग लेंस पे एक कन्वर्जिंग बीम फॉल कर रहा है, ऐसे कन्वर्जिंग बीम फॉल कर रहा है। अगर <coughs> अगर ये, ये लाइन यहां से पढ़ो, if the lens is removed the point where the rays meet will move 15 centimetre closer to the lens. मतलब जहां मिल रहा था उससे 5 सेंटीमीटर क्लोजर आ गया। मतलब ये लेंस नहीं होता तो अपने रात पाथ को कंटिन्यू करता, लेंस नहीं होता तो अपने पाथ को कंटिन्यू करता, यहां मिलता। तो जहां पे इंसिडेंट रे इंटरसेक्ट करता है वहां पे ऑब्जेक्ट होता है, तो ऑब्जेक्ट यहां होता। लेकिन लेंस के होने की वजह से ये थोड़ा डाइवर्ज करेगा और ये दोनों रे जहां पे मिलेंगे डाइवर्जन के बाद, यहां पे आपका इमेज बन रहा है, है ना, रिफ्रैक्शन देखो ना, रिफ्रैक्शन होकर इमेज बन रहा है। तो ये आपका इमेज डिस्टेंस हो गया, और जहां इमेज डिस्टेंस है वो है 15 सेंटीमीटर, उससे 5 सेंटीमीटर पहले ऑब्जेक्ट है, तो u बराबर 10 सेंटीमीटर, ये आएगा तुम्हारा रिलेशन। और u और v दोनों पॉजिटिव होगा क्योंकि इंसिडेंट रे के डायरेक्शन में जाके मेजर कर रहे हो। Mirror formula 1 upon v minus 1 upon u बराबर 1 अपॉन एफ। V है तुम्हारा बेटा 15 और u है 10, दोनों पॉजिटिव है, एज इट इज रखेंगे। जब यहां पे एलसीएम लेंगे तो नीचे आ जाएगा बेटा 30 ले लो, तो आ गया 2 और ये हो गया 3 is equal to 1 upon F. तो यहां पे सॉल्व करोगे तो 2 में से 3 जाएगा तो क्या बचेगा, माइनस एक, minus one by thirty is equal to one upon F. तो F is equal to minus thirty centimetre. और डाइवर्जिंग लेंस का फोकल लेंथ निगेटिव ही आता है, बिल्कुल सही है। बहुत बढ़िया सवाल लगा कि नहीं लगा? कभी भी तुमसे बोले ना बेटा कि एक कन्वर्जिंग इंसिडेंट रे आ रहा है, converging beam of ray incident on the lens, कोई चाहे किसी भी लेंस पे पड़े वो कन्वर्जिंग बीम, तो वो कन्वर्जिंग बीम एक्चुअल में जहां पे कट करता हुआ दिखाई देगा वहां पे ऑब्जेक्ट होगा। तो ऑब्जेक्ट यहां है और इस ऑब्जेक्ट को हम प्लस लिए हैं, ऑब्जेक्ट डिस्टेंस को हमने प्लस लिया है। इस ऑब्जेक्ट डिस्टेंस को हमने क्या लिया है, पॉजिटिव लिया है। इस ऑब्जेक्ट डिस्टेंस को हमने क्या लिया है, पॉजिटिव लिया है। क्लियर है क्या?
यू कैसे लिया बेटा? वो सवाल में लिखा है कि रेज इंटरैक्ट करने के बाद 15 सेंटीमीटर पे मिल रहा है, तो वी तो 15 हो गया। फिर बोल रहा है कि अगर लेंस हटा दिया तो 5 सेंटीमीटर क्लोजर आ गया, मतलब पहले आ गया, 5 सेंटीमीटर पहले आ गया, मतलब यू 10 हो गया। क्लियर एकदम? 10 को कैसे लिया बेटा? अंग्रेजी के भिखारी, पढ़ो इसको, गधेरे पढ़ इसको, यहां से पढ़, ये पढ़। Having passed through the lens and rays intersect at a point 15 centimeter from the lens on the opposite side. तो ये इंसिडेंट रे आया, यहां से अपोजिट साइड में 15 सेंटीमीटर पे इंटरसेक्ट कर रहा है। 15 centimeter of the lens on the opposite side. If the lens is removed, the point where the rays meet, where the rays meet, point where the rays meet will move 15 centimeter closer to the lens. Where the point will meet comes closer by 5 centimeter towards the lens. Rays meet will be move 5 centimeter closer the lens. Rays meet, <clears throat> point where the rays meet, point where the rays meet, point where the rays meet will move 5 centimeter closer the length. जहां पे रे मिलेगा 5 सेंटीमीटर और क्लोजर आ गया। कह रहा है तो वो तो इमेज होगा ना, ऑब्जेक्ट कैसे होगा बेटा? ये लेंस हटा दिया तो लेंस हटाने के बाद ये इंसिडेंट रे जहां पे मिल रहा था, तो इंसिडेंट रे जहां मिलता है वहां पे ऑब्जेक्ट होता है। तो लेंस हटाने के बाद जहां इंसिडेंट रे जाके डायरेक्टली मिल रहा था वो ऑब्जेक्ट है। लेंस से इंटरेक्ट करने के बाद जहां पे रिफ्रैक्टेड रे मिला है वो होगा इमेज। रिफ्रैक्टेड रे जहां मिलता है वो इमेज होता है, इंसिडेंट रे जहां मिलता है वो ऑब्जेक्ट होता है। चलिए हो गया, इससे ज्यादा नहीं। अब देखिए, if the focal length of the lens is 20 centimetre, focal length of the lens is 20 centimetre, what is the distance of the image from the lens in the following diagram? अब ये इंसिडेंट रे आया है ऐसे, देखो ये इंसिडेंट रे आया है इस लेंस पर। अब ये इंसिडेंट रे अगर अपने पाथ को कंटिन्यू करता, देखो ये लाइन पे जा रहा, अगर इंसिडेंट रे अपने पाथ को कंटिन्यू करता तो यहां पे इमेज मतलब जो भी होता इंटरसेक्ट करता, और इंसिडेंट रे जहां इंसिडेंट करता इंटरसेक्ट करता वहां ऑब्जेक्ट होता। तो अगर ये लेंस नहीं होता, सुन मेरी बात, अगर ये लेंस नहीं होता तो ये इंसिडेंट अपने पाथ को कंटिन्यू करके यहां पे कट करता, मतलब यहां पे ऑब्जेक्ट है, यहां पे ऑब्जेक्ट है। और कभी भी converging incident ray virtual object के लिए होता है, तो वर्चुअल ऑब्जेक्ट है वहां पे, ठीक है। What is the distance of image from the lens? अब बताओ लेंस से कितने डिस्टेंस पर इमेज बनेगा। फोकल लेंथ दे दिया और 12 सेंटीमीटर पर इंसिडेंट रे कट कर रहा है, 12 सेंटीमीटर पर इंसिडेंट रे कट कर रहा है। अब बताओ, मैं सॉल्व करता हूं, तुम भी करो साथ में।
क्या पूछा रे? Form the lens will form, V पूछा है, वन अपॉन वी। हम्म, अच्छे से करना, गोली मार दूंगा। सेवन पॉइंट फाइव आ रहा बी। कितने लोग आए अभी? अरे भाई साहब सही निकाल लिया रे, तुम सीख गए क्या? वाह रे मुन्ना। सेवन पॉइंट फाइव बिल्कुल सही जवाब है, सेवन पॉइंट फाइव। एक चीज मैं बताऊं, तुम्हें साफ साफ दिख रहा है कि यहां पे वर्चुअल ऑब्जेक्ट है, incident ray, converging incident ray, तो वर्चुअल ऑब्जेक्ट होगा या वर्चुअल ऑब्जेक्ट है। कि लेंस कैसा है सर? कन्वर्जिंग। तो ये रे को क्या करेगा? कन्वर्ज कर देगा। कन्वर्ज करेगा तो जो इमेज होगा वो बारह से पहले बनेगा। हाँ, जब ये कन्वर्जिंग लेंस है तो रे को कन्वर्ज करेगा तो इमेज बारह से पहले बनेगा। तो बारह और बीस तो लॉजिकली वैसे भी गलत हो गया। ये कैसा लेंस होता है? Converging lens. कोई भी रे जिस भी पाथ पे चल रहा, कोई भी रे जिस भी पाथ पे चल रहा उसको थोड़ा कन्वर्ज करता है। मान लो पैरेलल रे है तो कन्वर्ज करके यहां ले आएगा। मान लो ऐसे रे जा रहा, कहीं ऐसे रे ऐसे चल रहा, अगर लेंस नहीं होता तो सीधा इस पे जाता, और लेंस है तो ये थोड़ा कन्वर्ज करके यहां मिलेगा। और यही मैं डाइवर्जिंग लेंस के लिए देखूं, ऐसा लेंस है तो जो पैरेलल रे है वो कहां से पास करता हुआ दिखाई देगा? फोकस से। तो डाइवर्ज होना चाहिए, इधर जाएगा और यहां पे फोकस से पास करता हुआ दिखाई देगा। कोई भी रे, जैसे ये है डाइवर्जिंग लेंस, यहां पे रे ऐसे आया तो इसको डाइवर्ज कर देगा। इसको क्या कर देगा? डाइवर्ज कर देगा। डाइवर्जिंग एंड कन्वर्जिंग का यही काम है। कोई भी रे, कैसा भी रे हो, उसको थोड़ा सा कन्वर्ज करके पास लाएगा जब ये कन्वर्जिंग लेंस होगा। तो डाइवर्जिंग लेंस होगा तो उस रास्ते से थोड़ा सा उसको दूर ले जाएगा। यह तरीका है ना सोचने का, तरीका है ना सोचने का। नेक्स्ट देखिए, बढ़िया सवाल है। When an object is at a distance u1 and u2 from the lens, when is object, when an object is at a distance u1 and u2 from a lens, when an object is at a distance u1 and u2 from a lens, real image and a virtual image is formed respectively having same magnification, then focal length of the lens is, एक minute, when an object is at a distance u1 and u2 from a lens, real, इसमें real image बना है, and a virtual image, इसमें virtual image बना है, virtual image of same magnification, same magnification. चलो अगर यहां पे रियल इमेज बना है तो इसका मैग्निफिकेशन हो जाएगा तुम्हारा एफ बटा F minus U one, and real image के लिए जो मैग्निफिकेशन होता है वो ओवरऑल सॉल्व करके तुम्हारा रियल इमेज है, इसलिए माइनस आना चाहिए। रियल इमेज के लिए माइनस होता है। वर्चुअल इमेज के लिए जो मैग्निफिकेशन होता है वो यहां हो जाएगा एफ बटा एफ माइनस यू टू और ये प्लस रहेगा। ये क्या रहेगा? प्लस रहेगा। क्लियर है? अब दोनों के मैग्निफिकेशन को इक्वल कर दो क्योंकि दोनों का मैग्निफिकेशन सेम है, बस यहां पे साइन अलग है क्योंकि रियल एंड वर्चुअल था। तो ये माइनस एफ बटा F minus U one is equal to F बटा F minus U two. F से एफ कटेगा, इसको इस तरफ ले आओ, माइनस मल्टीप्लाई होगा तो minus F plus U two is equal to F minus U one. Minus U one को इधर ले जाओ, माइनस एफ को इधर लाओ, माइनस यू वन उधर जाके प्लस हो जाएगा, तो U one plus U two is equal to minus F इधर आके हो जाएगा two F, F is equal to U one plus U two by two, ये आंसर आ जाएगा। U one plus U two by two, C is your correct answer, C is your correct answer. अच्छा लेंस में तो प्लस होता है, ओहो सॉरी सॉरी सॉरी, लेंस में ये तो अच्छा नहीं, लेंस में प्लस होता है लेकिन ऑब्जेक्ट डिस्टेंस पुट तो माइनस में करोगे भाई। हम्म, रियल ऑब्जेक्ट रखा है, ये दिया हुआ है ना you one, तो you one को तो माइनस में पुट करोगे ना भाई। सही है, सही है बेटा, सही है। <laughs> कॉन्वेक्स लेंस का फोकस तो पॉजिटिव ही होता है। जब फॉर्मूला पुट करोगे तो यहां पे you one को क्या लिखोगे, you one distance दिया है ना रियल ऑब्जेक्ट के लिए, तो object distance minus U one होगा। फॉर्मूले में यहां पे प्लस आता है, या माइनस यू वन पुट करोगे, माइनस यू टू पुट करोगे। गंगा गजोधर देख इधर, an object is placed at a distance f by 2 from the convex lens, then image will be, एक minute, object is placed at a distance f by 2 from a convex lens, convex lens से f by 2 पर, मतलब फोकल लेंस से आधे पे रखोगे f by 2 पर, तो ऑब्वियस सी बात है वर्चुअल इमेज बनेगा, रियल तो नहीं बनेगा, रियल तो नहीं बनेगा, वर्चुअल इमेज बनेगा। अब वर्चुअल इमेज कहां बनेगा, कितने साइज का बनेगा, वो हम यहां से निकाल लेते हैं। One upon V minus one upon U is equal to one upon F. तो one upon V, object distance को यहां पे रखोगे माइनस एफ बाई टू, तो माइनस एफ बाई टू रखोगे तो प्लस एफ बाई टू पर चला जाएगा is equal to one upon F.
तो one upon V is equal to one upon F minus two by F. Solve करोगे, एफ एलसीएम ले लो तो होगा one minus two, one minus two हो जाएगा आपका माइनस वन। अरे तो v is equal to तो माइनस एफ आ रहा है, मतलब फोकस पे ही बनेगा इमेज। कहां बनेगा? फोकस पे बनेगा। एट टू एफ नहीं, गलत हो गया। At one of the focus and virtual, A is your correct answer, A is your correct answer. देखिए not C, A is your correct answer. बहुत सिंपल है। यहां पे हमने लेंस का फॉर्मूला लगाया, देखिए one upon V minus one upon U is equal to one upon F. Virtual बनेगा ये तो पक्का है, वर्चुअल बनेगा ये तो पक्का है, वर्चुअल बनेगा, लेकिन वर्चुअल कहां बनेगा वो निकालेंगे one upon V minus one upon U is equal to one upon F से। वर्चुअल बनेगा ये तो पक्का है, लेकिन वर्चुअल कहां बनेगा वो साइज कैसे निकालेंगे सर, साइज कैसे निकालेंगे? ये सवाल तेरा एकदम बढ़िया है। साइज कैसे निकालेंगे? साइज निकालेंगे मैग्निफिकेशन से, या साइज निकालेंगे we by you से। हाँ we by you, we क्या है सर? माइनस एफ, यू क्या है? एफ बाई टू, एफ से एफ कटेगा, टू ऊपर चला जाएगा, टू। तो साइज निकालेंगे, साइज, साइज निकालना, अच्छा दोनों निगेटिव है ना, माइनस एफ माइनस माइनस कटेगा टू, दुगुना, डबल साइज। साइज कैसे निकालेंगे? तो एम टी बराबर we by you. Real क्यों नहीं निखिल शर्मा? क्योंकि रियल तो तू भी नहीं है, तो इमेज कहां से रियल आएगा? चल निकल यहां से। हाँ होली है इसका मतलब भांग खा के लेक्चर देखेगा। रियल क्यों नहीं? रियल इसलिए नहीं क्योंकि रियल इमेज तभी बनता है जब लेंस से ऑब्जेक्ट को फोकस या फोकस इधर कहीं रखोगे तो इमेज रियल बनेगा। ऑब्जेक्ट को फोकस और पोल के बीच में रखोगे तो inverted image, sorry virtual image बनेगा। <laughs> रियल तो, तो खुद नहीं है, इमेज क्यों रियल बनेगा? ये लेंस है, ये फोकस है, ये टू एफ है। तो अगर ऑब्जेक्ट को मैं फिर से एक बार सिंपल से आसान से हिंदी भाषा में बोल रहा हूं, <clears throat> अगर ऑब्जेक्ट को फोकस पे रखेंगे इमेज इंफिनिटी पे रियल बनेगा, और ऑब्जेक्ट को इस फोकस से इधर कहीं भी रखेंगे रियल इमेज बनेगा। ऑब्जेक्ट को फोकस या फोकस से इधर कहीं भी रखोगे रियल इमेज बनेगा। अगर ऑब्जेक्ट को फोकस और ऑप्टिकल सेंटर के बीच कहीं भी रखोगे वर्चुअल इमेज बनेगा। यहां पे इसको एफ बाई टू पे रखा है तो फोकस और ऑप्टिकल सेंटर के बीच रखा है, इसलिए वर्चुअल इमेज बनेगा।
अच्छा बैगन खा के लेक्चर देख रहा है। हाँ बैगन। देखो इधर, how many image will be form, कितने इमेज बनेंगे? एक लेंस है जो तीन अलग-अलग मटेरियल से बना हुआ है, इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है म्यू वन, इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है म्यू टू, इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है म्यू थ्री। तो इस लेंस से कितने इमेज बनेंगे ये पूछा है। इस लेंस से कितने इमेज बनेंगे बताओ। इस ऑब्जेक्ट के वजह से, इस ऑब्जेक्ट के लिए ये लेंस कितने इमेज बनाएगा? तो देखना यहां पे लेंस का एक पार्ट है जिसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स म्यू वन है, तो भाई इसकी फोकल लेंथ तो कुछ और होगी, इसकी फोकल लेंथ कुछ और होगी, इसकी फोकल लेंथ कुछ और होगी। तो फोकल लेंथ अलग होने से इमेज की पोजीशन भी अलग-अलग होगा, इमेज की पोजीशन भी अलग-अलग होगा। तो एक ही ऑब्जेक्ट के लिए यहां पे तीन इमेज बनता हुआ दिखाई देगा, तीन इमेज बनता हुआ दिखाई देगा। आंसर क्या आएगा? थ्री इमेज, थ्री इमेज, तीन इमेज बनेंगे। क्लियर है क्या ये बात? अगर मैं <clears throat> यहां पर इस तरीके से लेंस रख दूं और ये मैंने इसके, अ, प्रिंसिपल एक्सिस पे एक ऑब्जेक्ट रख दिया, अब कितने इमेज बनेंगे? How many image will form, how many image will form, image will form, कितने इमेज बनेंगे? चलिए बताइए बेटा फटाफटी, कितने इमेज बनेंगे? तो अगर लेंस के इस एक्सिस पर रखोगे तो भाई सिंपल सी बात है कि ये लेंस है, इसका कुछ इससे इंटरेक्ट करेगा मटेरियल से, कुछ इस मीडियम से, कुछ इस मीडियम से, और फाइनली यहां पे इमेज बनेगा। और यही कॉम्बिनेशन इस रे के लिए भी आएगा, कुछ इसी तरीके से आएगा, हाँ, तो एक ही इमेज बनेगा। सर तीन अलग-अलग रिफ्रैक्टिव इंडेक्स से लेंस बना है, लेकिन इसका इमेज फिर भी एक ही बनेगा। One image will form, one image will form. देखो एक ही इमेज बनेगा, ध्यान से देखिए। यहां पे कितने बनेंगे? तीन। यहां पे कितने बनेंगे? एक। क्लियर है क्या ये बात बेटा? नेक्स्ट है कॉम्बिनेशन ऑफ लेंस। देखो जब हम लेंस को कंबाइंड करते हैं, जैसे मान लीजिए ये लेंस है, हमें पता है इस लेंस का फोकल लेंथ क्या होता है? पॉजिटिव। इस लेंस को इस लेंस के साथ हमने कंबाइन कर दिया। अगर इसका फोकल लेंथ है f1, इसका फोकल लेंथ है f2, तो इसका नेट फोकल लेंथ जो होता है वो पैरेलल कॉम्बिनेशन की तरह ऐड होता है, one upon F is equal to one upon F one plus one upon F two. ये दो लेंस को जब पास रखते हैं उसका कंबाइंड फोकल लेंथ है। पावर क्या हो जाएगा? पावर हो जाएगा P is equal to P one plus P two, where P is taken will be with sign या focal length will be taken with the sign. यहां पे हम पावर ऑफ लेंस आपको थोड़ा समझा दें। Power of lens, power of lens P is equal to होता है बेटा one upon focus. Power of lens, power of lens is a scalar physical quantity. अच्छा, इसका यूनिट वॉट नहीं होता है, पावर का मतलब वो वाला पावर नहीं है, ये वन अपॉन फोकल वाला पावर, इसका यूनिट होता है डायोप्टर। जहां पे फोकस को हम ऐसा यूनिट में रखेंगे तो पावर का ऐसा यूनिट होता है डायोप्टर। हाँ, P को अगर तुम फोकस को सेंटीमीटर में रखोगे तो 100 डिवाइडेड बाई, जब हम फोकस को सेंटीमीटर में रखते हैं तो ये आता है आंसर। ठीक है, ये बेटा लेंस के लिए है। लेंस के लिए जो हम पावर लिखते हैं ना, ये लेंस के लिए, लेंस के लिए वो होता है P is equal to one upon F। लेकिन मिरर के लिए जब अपन लिखोगे, मिरर के लिए पूछ सकता है कि मिरर के लिए पावर का फॉर्मूला क्या होता है, तो याद रखना minus one upon focal length of mirror. Mirror का जो पावर होता है उसका फॉर्मूला होता है minus one upon focal length of mirror. लेकिन लेंस का जो पावर होता है, power of lens is equal to one upon focal length of lens. ये थोड़ा मेजर डिफरेंस है, ये थोड़ा मेजर डिफरेंस है, तो इसको बेटा आप ध्यान रखिएगा। कुछ बच्चे पूछ रहे सर पावर का यहां पे यूनिट डायमेंशन क्या होगा? पावर का डायमेंशन होगा, dimension of power, power L का पावर माइनस वन, लेंथ इनवर्स। ये फोकल लेंथ होगा लेंथ, लेंथ का उल्टा, लेंथ इनवर्स। लेंस के पावर का, लेंस के पावर का जो डायमेंशन होता है वो एल का पावर माइनस वन होता है। ठीक है, ठीक है, ओके, इतना याद रखना। लेंस का जो पावर होता है वन अपॉन फोकल लेंथ होता है बेटा, एंड मिरर का जो पावर होता है वो वन माइनस फोकल लेंथ होता है, one minus of one upon focal length होता है। ठीक है, क्लियर। अब देखो combination of thin lens, combination of thin lens. देखो ये लेंस है, लेंस को हमने चिपका चिपका के रख दिया, लेंस को क्या किया हमने, चिपका चिपका के रख दिया। देखो ऐसे, इस लेंस को इसके साथ हमने चिपका दिया, इस लेंस को इसके साथ हमने चिपका दिया। When lens are in contact, जब लेंस कांटेक्ट में होगा तो इसके नेट पावर का वैल्यू जो होगा वो सीरीज कॉम्बिनेशन की तरह होता है, P is equal to P one plus P two, लेकिन इसका नेट फोकल लेंथ होता है one upon F one plus one upon F two. Clear है? अगर इसी में हम कुछ डी डिस्टेंस पर रख दें, जैसे मान लो ये हमने लेंस लिया, इसका फोकल लेंथ है एफ वन, और यहां से डी डिस्टेंस पर हमने एकदम चिपका के नहीं रखा, दूसरा फोकल लेंथ रख दिया एफ टू लेंस का। इसका कंबाइंड फोकल लेंथ जो होता है वो होता है one upon F one plus one upon F two minus D F one F two. देखो माइनस डी बटा एफ वन एफ टू, देखो वन अपॉन फोकल लेंथ बराबर हो जाएगा, यहां पर ध्यान से देखिए, वन अपॉन फोकल लेंथ बराबर है one upon F one plus one upon F two minus D F one F two. इसको वेरीफाई कर सकते हैं। पहला लॉजिक तो सिंपल सा है कि अगर डी जीरो कर दूं तो क्या होगा, अगर इन दोनों लेंस के बीच का डिस्टेंस जीरो कर दूं तो क्या होगा। अगर मैं डी जीरो कर दूं तो सिंपल होगा वन अपॉन एफ बराबर one upon F one plus one upon F two. हाँ जी सर। अब देखो डी को जीरो करने से ये आ रहा है क्या, जैसे डी को जीरो करोगे <clears throat> तो ये टर्म जीरो, ये होगा one upon F one plus one upon F two, याद हो गया। चलो दूसरी बात कि अगर मैं दोनों लेंस को चिपका के रखता हूं तो इनका फोकल लेंथ ज्यादा होना चाहिए कि दूर करूंगा तो ज्यादा होना चाहिए। तो देखो सिंपल सी बात है कि दूर करोगे तो उसका इफेक्ट कम होगा ना, तो जो भी वन अपॉन फोकल का लेंथ का वैल्यू आएगा one upon F one plus one upon F two minus हुआ है, माइनस इसलिए हुआ कि इफेक्टिव वैल्यू उसकी कम होगी। ओके, डायमेंशन वाइज देखें तो फोकल लेंथ मतलब लेंथ होता है, तो इधर वन अपॉन लेंथ है, यहां भी वन अपॉन लेंथ है, यहां भी वन अपॉन लेंथ है, माइनस डिस्टेंस और लेंथ इंटू लेंथ, एक लेंथ से एक लेंथ कटेगा तो नीचे एक लेंथ बचेगा। क्रोनोलॉजी समझ रहे हो बबुआ? One upon F is equal to क्या आ रहा है, वन अपॉन एफ वन, एक लेंथ नीचे, फिर एक लेंथ नीचे, तो यहां एक लेंथ ऊपर और दो लेंथ नीचे, तो डायमेंशन मैच कर गया। जी लो जिंदगी, रटना पड़ेगा, डायरेक्ट इस पर सवाल नीट में पूछते हैं। One upon F one plus one upon F two minus D F one into F two, dimension बड़ी चीज है, डायमेंशन बड़ी चीज है। अब इसका उल्टा कर दो तो पावर हो जाएगा। वन अपॉन एफ को अगर हम पी लिख लेते हैं, वन अपॉन एफ को अगर हम नेट पावर लिखते हैं, तो वन अपॉन एफ वन को हम लिखेंगे P one, one upon F two को हम लिखेंगे P two minus D one upon F one P one, one upon F two P two, तो P one into P two. ये हो गया तुम्हारा नेट पावर का फॉर्मूला, यही है देखो, पी बराबर P one plus P two minus D P one P two. देखो ध्यान से, क्लियर है क्या ये बात? डायमेंशन से चीजें चमका कि नहीं चमका? डायमेंशन से चीजें चमका कि नहीं चमका? चलिए देखिए इधर, मान लीजिए कि एक लेंस है आपका जिसका फोकल लेंथ है 10 सेंटीमीटर, इससे 10 सेंटीमीटर के डिस्टेंस पे एक और लेंस है जिसका फोकल लेंथ है 10 सेंटीमीटर। नेट फोकल लेंथ इसका बताइए क्या होगा? फाइंड एफ नेट, बोलिए, फाइंड एफ नेट, फाइंड एफ नेट। तो 1 upon F is equal to 1 upon F one plus 1 upon F two minus D F one F two. अब एफ वन की वैल्यू तो तुम्हारा 10 है और ये माइनस दस होगा क्योंकि डाइवर्जिंग लेंस है, फोकल निगेटिव होता है। मैंने वैल्यू बताई थी लेकिन तुम्हें खुद देखना निगेटिव है। माइनस डी की वैल्यू 10 बटा दस इंटू दस। अब ध्यान से देखोगे तो एक बटा दस, एक बटा दस से तो कैंसिल हो जाएगा। हाँ जी सर, तो वन अपॉन एफ क्या आ रहा? माइनस एक बटा दस, ये दस से ये दस कटेगा, ठीक है। तो focal length is equal to minus दस सेंटीमीटर। ये आ रहा है क्या? देखना एक बार, फोकल लेंथ माइनस दस सेंटीमीटर आया क्या? गजब सवाल हो गया यार, गजब सवाल हो गया ना। तुमको ये गजब सवाल नहीं लगा? एकदम अजीबो गरीब सवाल नहीं लगा? एकदम तड़कता भड़कता सवाल नहीं लगा? एकदम गजब सवाल नहीं लगा? तो सवाल तो एकदम गजब लगा। ये दस, ये दस, ये दस, आंसर भी दस, प्लस दस आएगा क्या? ओ भाई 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 भाई, यहां भी तो फोकस को साइन के साथ रखोगे तो ये माइनस दस होगा, माइनस माइनस ये प्लस हो जाएगा। I am sorry, कौन बोल रहा था माइनस आंसर आएगा? रामलाल सर ध्यान से सॉल्व नहीं करता, बैगन की शक्ल का प्लस दस आ रहा है। देखिए सर, गणित के भिखारी, आता जाता कुछ नहीं, आता जाता कुछ नहीं, प्लस दस आएगा।
क्यों प्लस दस आएगा भाई? ये तो फोकस तुम्हारा दस है, ये दस है, ये माइनस दस है, तो दस माइनस दस और यहां पे माइनस दस रखो तो प्लस हो जाएगा। ये नहीं, लेकिन ये क्या सवाल था? दस दस दस, आंसर भी दस, गजब। हाँ, यूजीपीएम लीडर वही बन सकता है जो अपनी बात से तुरंत पलट जाए, ठीक है ना। असली यूजीपीएम का कार्यकर्ता वही होगा, असली यूजीपीएम का कार्यकर्ता उसी को माना जाएगा जो अपने बात से पलटने की एकदम प्रखर क्षमता रखता हो, प्रखर क्षमता रखता हो, तुरंत अपने बात से पलट जाए, तुरंत से पहले। चलो यहां पे देखो, इसका पावर है दो डायोप्टर, इसका पावर है माइनस चार डायोप्टर, इन दोनों के बीच में डिस्टेंस है दस सेंटीमीटर। चलो करो, ठीक। अब ध्यान से सॉल्व करना बेटा, इसमें तुम गलती करोगे। Find equivalent power, equivalent power, तुम पक्की बात है गलती करोगे, दो सौ परसेंट गलती करोगे, मुझे पूरा भरोसा है गलती करोगे। करो। <laughs> अगले साल नीट यूजी पीएम करवाएगा, हाँ, जिसमें से बायोलॉजी और केमिस्ट्री पूछा जाएगा, फिजिक्स हटा दिया जाएगा। बता दो आज की सनसनी खबर कि नीट से फिजिक्स को हटा दिया गया है। यूजीएम, यूजीपीएम का बहुत बड़ा कड़क फैसला, नीट से फिजिक्स को हटा दिया गया है। यूजीपीएम, यूजीपीएम का बहुत ही तड़कता भड़कता कड़क फैसला, नीट से फिजिक्स को हटा दिया गया है, सिर्फ बायोलॉजी और केमिस्ट्री पूछा जाएगा और एमबीबीएस की अवधि पांच साल से घटा के सिर्फ डेढ़ साल कर दिया गया है। चलो करो इसको, तो ध्यान से और अच्छे समझना। P equivalent is equal to होता है P one plus P two minus D P one P two, यही था। अब पी वन की वैल्यू बोलो दो डायोप्टर और ये माइनस फोर डायोप्टर, देखो निगेटिव है, माइनस डी की वैल्यू क्या लिखोगे, एक बटा दस, P1 की वैल्यू क्या है? दो डायोप्टर, एंड P2 की वैल्यू क्या है? माइनस फोर डायोप्टर। ठीक है, अब यहाँ पे ध्यान से देखो तो दो में से माइनस चार जाएगा तो ये माइनस दो बचेगा, और चार दूना आठ, माइनस एट बाई टेन मतलब पॉइंट एट, तो ये हो जाएगा minus two point eight dioptre. ये आएगा P equivalent. P equivalent is equal to यहां पे आपका आ रहा है minus two point eight dioptre, minus two point eight, minus one point two आपका आ रहा है, ठीक है, माइनस माइनस, और ये माइनस माइनस प्लस होगा ना यार, यार तुम गलती कर देते हो हर बार, प्लस होगा ये, मैं भी तो वही कह रहा था, कौन कह रहा था ये, तो पी इक्विवेलेंट हो जाएगा तुम्हारा माइनस टू और प्लस पॉइंट एट, तो ये हो जाएगा माइनस वन पॉइंट टू डायोप्टर। हाँ माइनस वन पॉइंट टू डायोप्टर आएगा, एकदम सही। थोड़ा सा यूनिट ध्यान से रखोगे तो एक बटा दस क्यों, एक बटा दस इसीलिए क्योंकि यहाँ पे डिस्टेंस सेंटीमीटर में दिया हुआ है और डायोप्टर ऐसा यूनिट में तुम निकल रख रहे हो, ठीक है। देखो यहाँ पर ध्यान से, सर यहाँ पे सेंटीमीटर क्यों रखा, तो यहाँ पे एफ भी सेंटीमीटर में है, इधर left hand side right hand side दोनों सेंटीमीटर में है, centimetre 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 centimetre, तो फोकस भी सेंटीमीटर में और ये भी सेंटीमीटर में, तो दोनों तरफ ऐसा यूनिट में सॉल्व किया, आंसर भी सेंटीमीटर में। लेकिन पावर का जो यूनिट होता है ये ऐसा यूनिट में होता है, तो डिस्टेंस को भी ऐसा यूनिट में रखेंगे। आप क्या पढ़ते हो, P is equal to one upon F. अगर फोकस को मीटर में रखोगे तो ये डायोप्टर ऐसा यूनिट में आता है, है ना। तो यहां पे डायोप्टर रखना मतलब फोकस मीटर में ले लिया हमने, मीटर ऐसा यूनिट में लिया, तो डिस्टेंस को भी ऐसा यूनिट में लेंगे, तो 10 सेंटीमीटर मतलब वन अपॉन टेन मीटर। हाँ, और ये माइनस माइनस प्लस करना याद रखो तुम, मुझे तो आता है, माइनस माइनस ये प्लस हो जाएगा, चार दूना आठ बटा दस, प्लस आठ बटा दस minus two, minus two plus eight by ten, तो ये minus two plus zero point eight मतलब minus one point two dioptre is answer. ये एकदम सही जवाब है। यूजीपीएम का टीचर है।
यूजीपीएम का चुनाव चिन्ह बैगन छाप है। यूजीपीएम का चुनाव चिन्ह बैगन छाप, बैगन छाप पे मुहर लगाएँ। उसका राष्ट्रीय वोटर है रामलाल। चलो next is the displacement method. Displacement method क्या होता है वो समझो। मान लो बेटा एक लेंस लिया हमने, ये सुंदर सा लेंस लिया और ये एक उसका प्रिंसिपल एक्सिस है, ये इसका फोकस एफ, यहां पे टू एफ, और कहीं मैंने यहां पर एक ऑब्जेक्ट रख दिया। ये इस ऑब्जेक्ट का इमेज कहां बनेगा बताओ? अगर ऑब्जेक्ट तुम्हारा टू एफ और इंफिनिटी के बीच में है तो इसका इमेज एफ और टू एफ के बीच में कहीं बनता है। ये मान लो इमेज बनेगा, ये मान लो इमेज बनेगा, यहां पर एक इमेज बना, ये I one image बना। और यहां पे मैं एक क्या करता हूं कि एक स्क्रीन लगा देता हूं जहां पे मुझे इस इमेज देखना है, मतलब यहीं पे इमेज बना है वहां पे मैं स्क्रीन मान लेता हूं, स्क्रीन मान लेता हूं, स्क्रीन मान लेता हूं। और ऑब्जेक्ट डिस्टेंस लेंस से हो गया ये यू, और जहां इमेज बना वो इमेज डिस्टेंस हो गया वी, ये लेंस से। <coughs> अब मैं ऑब्जेक्ट को यही रहने देता हूं, ऑब्जेक्ट को नहीं हिलाता, ऑब्जेक्ट यही रहेगा। अब मैं इस पूरे लेंस को देखिएगा, इस पूरे लेंस को ऐसे मैं दूसरे पोजीशन पे ले जाता हूं, तो क्या लेंस के दूसरे पोजीशन के लिए भी इमेज यहां बनना पॉसिबल है क्या? मान लो अभी तो तुम्हारा लेंस यहां है, देखो ध्यान से, लेंस यहां है, लेंस यहां है, तो लेंस से ये ऑब्जेक्ट डिस्टेंस हो गया, ये ऑब्जेक्ट डिस्टेंस हो गया तुम्हारा, देखो ये you, lens object distance है यू, और यहां से इमेज यहां पे बना है, ठीक है। अब मैं आपको कह रहा कि इस लेंस को, इस लेंस को अगर मैं थोड़ा सा डिस्प्लेस करके दूसरे पोजीशन पे कहीं ले आता हूं, यहां ले आता हूं लेंस को डिस्प्लेस करके, तो क्या पॉसिबल है कि एक बार इमेज एक और बार यहां पे बन जाए? क्या यह पॉसिबल है कि एक और इमेज यहां पे स्क्रीन पे बन जाए? हां, एक पोजीशन और पॉसिबल है। ऐसा क्यों होता है वो भी मैं आपको बताता हूं। देखो अभी क्या है, इसका डिस्टेंस टू एफ से ज्यादा है, तो इमेज कहां बना है सर? इमेज बना है ये देखो टू एफ से कम पे। अब अगर मैं एग्जैक्टली यहां पे अगर ऑब्जेक्ट रखता तो क्या यहां पे इमेज बनता? उल्टा सोचो, इनवर्स सोचो। लेंस में, लेंस में मैं ये कह रहा हूं, मैं ये कह रहा हूं कि मान लो ऑब्जेक्ट डिस्टेंस you है तो इमेज डिस्टेंस we है। ऐसे रे डायग्राम बनाओगे तो ऐसा रे डायग्राम बनेगा।
जो पैरेलल रे है कहां से पास करता हो जाएगा? फोकस से। और जो ऑप्टिकल सेंटर से रे जाएगा वो एकदम ऑप्टिकल सेंटर से पास करेगा। दोनों रिफ्रैक्टेड रे यहां पे कट कर रहा, दोनों रिफ्रैक्टेड रे यहां पे कट कर रहा। तो अगर ऑब्जेक्ट डिस्टेंस u है तो इमेज डिस्टेंस क्या होगा? V होगा। इमेज डिस्टेंस क्या होगा? V होगा। देखो ऑब्जेक्ट डिस्टेंस u है तो इमेज डिस्टेंस v होगा। अब मैं कह रहा हूं कि मान लो मैं यहां पे ऑब्जेक्ट रखूं, सर यहां पे ऑब्जेक्ट रखोगे? हां यहां पे ऑब्जेक्ट रखूंगा, तो इसका इमेज कहां बनेगा? अगर तुम ऑब्जेक्ट यहां रखोगे तो यहां से जो रेज आएगा, ऑब्वियस सी बात है इस लाइन पे अगर रेज आएगा तो ये रिफ्रैक्टेड रे आया था, उसी लाइन पे अगर इंसिडेंट रे आएगा तो अपने पाथ को फॉलो करेगा क्योंकि फोकस से जा रहा। और अगर यहां से जाएगा ऑप्टिकल सेंटर से तो यहां पे इमेज बनेगा। मतलब अगर ऑब्जेक्ट डिस्टेंस में v रखूं तो इमेज u पे बनेगा, ऑब्जेक्ट डिस्टेंस में v रखूं तो इमेज कहां बनेगा? U पे बनेगा। हां, तो मैं क्या कह रहा हूं कि लेंस को उठा के मैंने कहीं यहां पे रख दिया, और अगर एग्जैक्टली ऑब्जेक्ट डिस्टेंस v के बराबर है, ऑब्जेक्ट डिस्टेंस किसके बराबर है? V के बराबर है, तो इमेज यहां पे आपका u पे बनेगा। यह सिंपल सा छोटा सा कंसेप्ट है। अगर आपको समझ नहीं आया तो मैं दूसरे तरीके से एक बार और समझाता हूं। देखो मैं बेटा ये कह रहा हूं कि ये लेंस है, ये एफ है, ये टू एफ है, यहां पे एक ऑब्जेक्ट है, और इस ऑब्जेक्ट के लिए मान लीजिए यहां पे इमेज बना। कहां इमेज बनेगा? एफ और टू एफ के बीच बनेगा, ठीक है। तो ऑब्जेक्ट डिस्टेंस कितनी हो गई? यू, तो इमेज डिस्टेंस हो गया वी। अगर मैं यहां पे ऑब्जेक्ट रखूं तो यहां पे इमेज बनेगा। तो अगर मैं इमेज ऑब्जेक्ट डिस्टेंस को v रखूं तो इमेज डिस्टेंस तुम्हारा क्या होगा? U होगा। तो मैंने क्या किया, इसी ऑब्जेक्ट के लिए इस लेंस को मैं थोड़ा सा डिस्प्लेस करके यहां पे लाया। अब लेंस के दोनों पोजीशन के बीच में अगर मैं डिस्टेंस x मानता हूं, अब लेंस पे v distance पे ऑब्जेक्ट है तो लेंस से u distance पे देखो यहां पे इमेज बनेगा। लेंस से v distance पर ऑब्जेक्ट है तो लेंस से u distance पे देखो यहां पे क्या बन रहा है, इमेज बन रहा है। यहां पे देखो इमेज बन रहा है। क्लियर है क्या ये बात? क्लियर है क्या ये बात? ठीक है। अब ऑब्जेक्ट की भी पोजीशन फिक्स है, इमेज की भी पोजीशन फिक्स है। यहां पे जो इमेज बनेगा दूसरा इमेज, मान लो v object distance है तो इमेज बनेगा, मान लो ये इमेज दूसरा बना, दूसरे हाइट का बनेगा ना भाई, डिस्टेंस कम रखोगे अगर तो इमेज थोड़ा सा बड़ा बनेगा। यहाँ पे आई टू इमेज बना, तो हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट यहाँ पे एच ओ है, तो यहाँ पे दो इमेज बना है, height of I one, I one और आई टू, हाइट ही बोल दो। पहले इमेज की हाइट I one, दूसरे इमेज की हाइट आई टू। तो यहां पे दो चीजें पूछती है कि अगर ऑब्जेक्ट डिस्टेंस वो है तो इमेज डिस्टेंस, इमेज की हाइट बताओ, ठीक है। अब यहां पर ध्यान से देखना, अगर मैं ऑब्जेक्ट एंड स्क्रीन के बीच की डिस्टेंस को डी बोल देता हूं, ऑब्जेक्ट एंड स्क्रीन के बीच की डिस्टेंस को डी बोल देता हूं, D is the distance between, distance between object and screen, ठीक है। और एक्स है distance between two position of lens, distance between two position of lens. तो यहां से एक बात बताओ, <clears throat> V plus U बराबर डी होगा क्या? V plus U बराबर डी होगा क्या? देखो यह है तुम्हारा u और यह है तुम्हारा v, ये d के बराबर है क्या? हाँ। अच्छा, यहां से यहां तक क्या है? U। U में से अगर x घटा दूं तो v आएगा। देखो ये तुम्हारा टोटल है u, u में से अगर x घटा दूं तो ये v आ रहा है। हाँ, u माइनस एक्स बराबर तुम्हारा क्या है? V है। X को उधर ले जाओ, v को इधर ले जाओ, तो u माइनस वी बराबर x, ये तुम्हारा दूसरा इक्वेशन होगा। पहला इक्वेशन था v प्लस u बराबर d, ये पहला इक्वेशन था। दोनों को जोड़ दो, दोनों को बेटा जोड़ दो। जैसे ही दोनों को ऐड करोगे तो क्या कटेगा सर? V से v कटेगा, टू you बराबर आ जाएगा d प्लस एक्स, तो u बराबर आ गया आपका d plus x by two. उसी तरीके से अगर u की वैल्यू इक्वेशन वन में पुट कर दो, putting the value of u, putting the value of, putting the value of u in equation one, तो v की वैल्यू आ जाएगा सॉल्व करके d minus x by two. ठीक है, क्या आ जाएगा? D minus x by two. अब यहां से लेंस फॉर्मूला लगाओ, lens formula, lens formula one upon v minus one upon u is equal to one upon f. V की वैल्यू बोलो क्या निकाला d और x के बीच में, तो v की वैल्यू निकाला d minus x by two, यहां पे रख दो d minus x by two, ये हो जाएगा। देखो v की वैल्यू रखोगे d minus x by two तो टू पर चला जाएगा, माइनस <coughs> u की वैल्यू क्या रखोगे, तो सर देखो इमेज तो उधर बना है पॉजिटिव में, ऑब्जेक्ट इधर बचा है पीछे, तो u की वैल्यू रखेंगे d plus x by two negative sign के साथ, तो ये प्लस हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका d plus x by two is equal to one upon f. अब इसका एलसीएम लो, <clears throat> तो बेटा एलसीएम लोगे तो d plus x d minus x, तो ये हो जाएगा तुम्हारा d square minus x square, two बाहर आएगा, अंदर आ जाएगा d plus x plus d minus x is equal to one upon f. तो यहां पर ध्यान से अगर तुम देख रहे होगे तो तुम्हारा x से x कटेगा, तो d plus d two d multiply two मतलब फोर डी आ जाएगा। तो फोकस इज इक्वल टू आएगा d square minus x square by four d. Clear है? क्लियर है? अब देखो, अब displacement method is a experimental method to find the focal length of lens. अब यहां पे क्या हुआ कि हमने सोर्स मतलब ऑब्जेक्ट और स्क्रीन के बीच में एक लेंस रखा जिसका हमें फोकल लेंथ निकालना है। तो मान लो हमने लेंस को इस पोजीशन पे रखा, ये लेंस का पहला पोजीशन है, तो you distance के लिए भी पर इमेज बना। ये लेंस का दूसरा पोजीशन हमने डिस्प्लेस किया, तो डिस्प्लेस करते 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 एक और पोजीशन बना जिसके लिए इमेज यहां आया। तो इन दोनों पोजीशन के बीच में डिस्टेंस एक्स है और इस ऑब्जेक्ट और स्क्रीन के बीच में डिस्टेंस डी है।
तो d और x अगर मुझे पता है तो इस मेथड से हमने फोकल लेंथ यहाँ पे निकाल लिया, d square minus x square by four D. ये आपको याद रखना है, ये आपको क्या करना है, याद रखना है। ये चीज आपको हमेशा और हमेशा के लिए याद रखना है कि फोकल लेंथ बराबर होता है D square minus x square by four D, ठीक है, डिस्प्लेसमेंट मेथड के केस में। दूसरी बात, दूसरी बात, अगर मैं इसका मैग्निफिकेशन देखूँ पहले केस में, मतलब एम वन, तो इसका मैग्निफिकेशन क्या आ जाएगा बेटा, इसका मैग्निफिकेशन आ जाएगा v by u is equal to height of image, पहले केस में हाइट ऑफ इमेज को I one बोल देता हूँ, divided by height of object H O, ठीक है। दूसरे केस में जो मैग्निफिकेशन आएगा वो u by we आएगा क्या, क्योंकि दूसरे केस में जो इमेज डिस्टेंस और v object distance तुम्हारा, अ, इमेज डिस्टेंस u है, ऑब्जेक्ट डिस्टेंस v है, तो उल्टा हो जाएगा क्या, u by v is equal to height of image is I two and height of object is H O. अब इन दोनों इक्वेशन को मल्टीप्लाई करो, इन दोनों को मल्टीप्लाई करोगे तो v by u multiply u by v is equal to H I into, uh, I one into I two divided by H naught का होल स्क्वायर। You से यू कटेगा, वी से वी कटेगा, एच नॉट का होल स्क्वायर इधर ले जाओ, हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट का होल स्क्वायर तो root under I one into I two, ये आ जाएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे बड़े आसानी से तुम देख सकते हो कि पहले केस के लिए मैग्निफिकेशन होगा v by you, दूसरे केस के लिए मैग्निफिकेशन हो जाएगा u by we। ये इमेज डिस्टेंस और ये देखो ऑब्जेक्ट डिस्टेंस है। तो ऑब्वियस सी बात है दोनों केस के मैग्निफिकेशन को लिखेंगे v by you और u by we, तो मल्टीप्लाई करेंगे तो ये कैंसिल हो जाएगा। तो हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट बराबर होगा root under I one into I two, root under I one into I two. तो ये दो फॉर्मूला तुम्हें याद रखना है, ये दो फॉर्मूला तुम्हें याद रखना है, ठीक है भाई।
बहुत आसान है, कोई दिक्कत नहीं है। और देखो डायमेंशन वाइज भी देख सकते हो, देखो डिस्टेंस का स्क्वायर माइनस डिस्टेंस का स्क्वायर, तो डिस्टेंस का स्क्वायर नीचे एक ही डिस्टेंस आना चाहिए ताकि डिस्टेंस का स्क्वायर डिस्टेंस से कटे तो डिस्टेंस आए, फोकल भी डिस्टेंस होता है। तो बिल्कुल सही फॉर्मूला है, F is equal to D square minus X square by four D, और height of object is root under H one minus H two, बिल्कुल सही फॉर्मूला है, ठीक है, ठीक है। और एक रिलेशन यहां पे ये भी आता है, जैसे मैं M one minus M two करूं तो एम वन क्या है तुम्हारा, एम वन है we by you और एम टू है you by we, तो ये v by u minus u by v यही आएगा। तो दोनों के अगर मैग्निफिकेशन का डिफरेंस मैं देखता हूं, मतलब सिंपल दोनों के मैग्निफिकेशन का डिफरेंस देखता हूं, तो ये आ जाएगा बेटा u into we और ये हो गया तुम्हारा v square minus u square, v square minus u square, ठीक है। क्लियर है क्या ये बात? ठीक है। और, <clears throat> और फोकल लेंथ का रिलेशन अगर मैं देखूं, फोकल लेंथ का रिलेशन यहां से, तो हम जानते हैं u minus we को x लिखा है, u minus v is equal to x, u minus v हमारा x है, u minus we क्या है, x है। तो यहां से m1 minus m2 is equal to v minus u और v plus u बटा u into we, ठीक है। तो u minus we को मैं x लिख सकता हूं, तो u minus we को x लिखूंगा तो m1 minus m2 into x, और ये वाला जो टर्म है अगर मैं ये दोनों में डिवाइड कर दूं तो 1 upon v plus u, v plus u divided by u into v, तो ये आएगा m1 minus m2 is equal to x, और u भी करोगे तो 1 अपॉन u plus u के नीचे ही ले जाओगे तो 1 अपॉन v। बहुत सही, तो इसको लिख सकता हूं मैं 1 अपॉन फोकस, <coughs> 1 अपॉन फोकस, तो ये हो जाएगा तुम्हारा m1 minus m2 is equal to x by f, तो f is equal to x बटा m1 minus m2। बहुत सुंदर, फिर से कर देता हूं मैं ड्राइव, चिंता करने की बात नहीं है। देखो यहां पे तीन मेजर फॉर्मूला आता है, तीन मेजर फॉर्मूला आता है, तीन मेजर फॉर्मूला आता है बेटा, मैं एक बार आपको बता देता हूं, तीन मेजर फॉर्मूला आता है बेटा, बताता हूं। देखो सबसे इंपॉर्टेंट चीज, सबसे इंपॉर्टेंट चीज देखो, सबसे इंपॉर्टेंट चीज कि दो पोजीशन था, दोनों पोजीशन के बीच में डिस्टेंस क्या है, एक्स है। दोनों पोजीशन के बीच में बेटा डिस्टेंस क्या है, एक्स है, ये देख लो, दोनों पोजीशन के बीच में डिस्टेंस एक्स है। पहले का जो ऑब्जेक्ट डिस्टेंस है वो दूसरे का इमेज डिस्टेंस है, पहले का जो इमेज डिस्टेंस है वी, वो दूसरे का ऑब्जेक्ट डिस्टेंस है। ये क्लियर है ये बात? हाँ, हम यहां पे मैंने आपको बताया कि ये u प्लस डी बरा, आ, ये u प्लस v बराबर d होगा, ये तो सही है एकदम। उसके बाद मैंने कहा कि देखो यहां से यहां तक डिस्टेंस u है, u में से x घटाओगे तो तुम्हारा v मिल जाएगा, तो u माइनस एक्स तुम्हारा आ गया v, x को उधर ले गए तो u माइनस v बराबर x और u प्लस v बराबर d, u माइनस v बराबर x, v प्लस u बराबर d, ये दोनों इक्वेशन बना। इन दोनों इक्वेशन को जब मैंने जोड़ा तो v से v कट गया, 2u बराबर d प्लस एक्स आ गया, तो u बराबर d plus x by two. उस तरीके से हमने u की वैल्यू इक्वेशन वन में पुट कर दी तो v बराबर आ गया d minus x by two. अब मैंने mirror formula use, lens formula use किया, one upon v minus one upon u is equal to one upon f. Obvious सी बात है यहाँ पे u निगेटिव है तो u की वैल्यू निगेटिव पुट करो पॉजिटिव आ जाएगा। d minus x d plus x, LCM लेंगे तो d square minus x square, two common आ गया, यहां पे आएगा d प्लस एक्स, फिर होगा d minus x, x x cut गया, d बचेगा, तो d square minus x square by four d, ये तुम्हारा फोकस का फॉर्मूला आ गया। तो इसको तो रट लो, f is equal to d square minus x square by four d. उसके बाद हमने देखा कि पहले केस में जो इमेज है और ऑब्जेक्ट डिस्टेंस है, दूसरे केस में ऑब्जेक्ट और इमेज डिस्टेंस होगा, उल्टा हो गया, तो v बाई you, तो ये होगा u by v। Height of image बटा height of object, height of image बटा हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट तो दोनों केस में सेम है, इमेज की हाइट दोनों केस में अलग है, तो v बाई you और u बाई v को मल्टीप्लाई करेंगे तो कट के वन आ जाएगा। Height of image, height of image दोनों केस में बटा हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट का होल स्क्वायर, तो हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट बराबर होगा root under I one into I two, दोनों केस में height of image, height of image. अब मैं ये कह रहा हूं कि मान लो दोनों ही केस के मैग्निफिकेशन को अगर मैं घटा दूं, दोनों ही केस के मैग्निफिकेशन को अगर मैं घटा दूं, तो ये आ रहा है बेटा v बाई you, पहले केस का मैग्निफिकेशन, दूसरे केस का मैग्निफिकेशन होगा u बाई we. अब ध्यान से देखोगे तो ये आएगा u इंटू we, ये चला जाएगा इधर v square minus u square. ये तुम्हारा मैग्निफिकेशन का डिफरेंस आ गया साहब, ये मैग्निफिकेशन का डिफरेंस आ गया। क्या आया मैग्निफिकेशन का डिफरेंस? मैग्निफिकेशन का डिफरेंस आ गया m one minus m two बराबर v square minus u square बटा u इंटू we. बहुत सुंदर, बहुत बढ़िया। ऊपर वाले टर्म को हमने लिख लिया u plus v into u minus v. A square minus b square होता है a plus b into a minus b, और v minus u, v minus u बटा u इंटू we. अब एक बात बताओ, अब एक बात बताओ ध्यान से सोच के समझ के, इधर से हमने एक रिलेशन लिखा था, क्या? U minus we को x, u minus we को x, तो यहां से u minus we को x लिखा था, ये v minus u है। अच्छा एक मिनट रुको, u minus we को x लिखा था तो निगेटिव बाहर चला जाएगा, u plus v ये हो गया तुम्हारा u minus we बटा u into we, इसको तुम x बोल दो, इसको तुम क्या बोल सकते हो, x बोल सकते हो। तो m1 minus m2 is equal to, इसको तुम x बोल दो, तो m1 minus m2 into, एक काम करो, u भी को u के नीचे रखोगे तो u divided by u भी हो जाएगा तुम्हारा one upon v plus u v को v के नीचे रखो, देखो ना ये एलसीएम लिखा है u into we, इस दोनों के नीचे ले जाओगे तो वन अपॉन u into ये बचेगा x, और one upon v minus one upon u object distance को अगर निगेटिव में पुट कर दिया होगा मैंने तो ये प्लस हो जाएगा, इसको हम कह सकते हैं f। तो यहां से फोकस इज इक्वल टू आ गया तुम्हारा m1 minus m2 by x, ये आ रहा मैग्नीट्यूड, फोकस का मैग्नीट्यूड निकाल लिया मान लो, निगेटिव साइन को इग्नोर करोगे तो m1 minus m2 by x, ये याद रखो। दोनों ही केस के मैग्निफिकेशन का सब्ट्रैक्शन बटा x, ये फोकल लेंथ आ जाता है, ठीक है, ये फोकल लेंथ आ जाता है। ये चीज तुम्हें क्या करना है, याद रखना है। Next is combination of lens and a mirror, जिसको कहते हैं silvering of lens. Silvering of lens, combination of lens and mirror is called silvering of lens. मतलब लेंस के एक साइड को हमने पॉलिश कर दिया, लेंस के एक साइड को हमने पॉलिश कर दिया। देखो जहां लिखा है silvering of lens, there will be two refraction and one reflection on the silvering, each lens behave as a mirror. जैसे मान लो इस लेंस की मैं बात करूं तो ओरिजिनली ये कैसा लेंस था, बताओ, सोच के बताओ, ओरिजिनली ये कैसा लेंस था? सर ये ओरिजिनली प्लेनो कॉन्वेक्स लेंस था। प्लेनो कॉन्वेक्स लेंस में जब भी कोई रे आएगा तो ये इससे रिफ्रैक्ट करके कहीं यहां पे जाके कट करेगा। लेकिन अब क्या हो रहा कि पीछे वाला साइड इसका पिछवाड़ा पॉलिश कर दिया, तो यहां पे जब लाइट इंसिडेंट करेगा तो यहां पे रिफ्लेक्शन नहीं होगा, यहां पर रिफ्लेक्शन नहीं होगा, रिफ्रैक्शन ही होगा। अब ये रिफ्रैक्शन करके यहां गया, फिर इधर मिरर लगा है तो यहां से रिफ्लेक्शन होगा, फिर यहां पे रिफ्लेक्शन होकर लाइट यहां पहुंचेगा, फिर रिफ्रैक्शन होगा, फिर लाइट फाइनली यहां पे निकल के आएगा। मतलब आप ध्यान से समझिए, मैं इस केस में एक बार और समझाता हूं। मान लीजिए कि पैरेलल रे कोई आया, तो ये पैरेलल रे यहां पर क्या करेगा, रिफ्लेक्शन की रिफ्रैक्शन, रिफ्लेक्शन की रिफ्रैक्शन, रैक्शन क्योंकि यहां पे पॉलिश तो है नहीं, एक तो सिंपल रिफ्रैक्टिंग सरफेस है, रिफ्रैक्शन करेगा, रिफ्रैक्शन करके सीधा इस लेंस से इंटरैक्ट करके फोकस पे जाना चाहिए था, लेकिन ये फोकस पे नहीं जाएगा क्योंकि यहां पे मिरर लगा है। यहां पे क्या होगा, रिफ्रैक्शन की रिफ्लेक्शन, यहां पे सर रिफ्लेक्शन होगा। रिफ्लेक्शन जितने एंगल ऑफ इंसिडेंट पे आएगा उतने एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन होगा। फिर यहां पे क्या होगा सर, यहां पे फिर रिफ्रैक्शन होगा। तो यहां रिफ्रैक्शन, रिफ्रैक्शन, यहां रिफ्लेक्शन, फिर यहां रिफ्रैक्शन। तो भाई दो बार रिफ्रैक्शन, रिफ्रैक्शन, रिफ्रैक्शन और एक बार रिफ्लेक्शन। तो दो बार रिफ्रैक्शन हुआ और एक बार रिफ्लेक्शन हुआ। अगर सिंपल लेंस होता तो सीधा दो बार रिफ्रैक्शन होता यहां पे और यहां पे रिफ्रैक्शन होता, सिंपल लेंस होता तो। पीछे मिरर लगा देने से दो बार रिफ्रैक्शन हो रहा है, रिफ्रैक्शन हो रहा है, एक बार रिफ्लेक्शन हो रहा है। There will be two refraction and one reflection. और फाइनली ये कैसा बिहेव करेगा, मिरर जैसा, थिक मिरर जैसा। तो इस पूरे कॉम्बिनेशन का जो फोकल लेंथ का फॉर्मूला होता है, जो एनसीईआरटी और किताबों में लिखा हुआ है कि पूरा एक मिरर जैसा बिहेव करेगा, मिरर जैसा बिहेव करेगा। और वो किस तरह का मिरर होगा, प्लेन मिरर होगा, कॉन्केव मिरर होगा, कॉन्वेक्स मिरर होगा, उसका निकालने का तरीका मैग्नीट्यूड ऑफ फोकल लेंथ बराबर वन अपॉन एफ नेट बराबर minus of two times of focal length of lens. जैसे मान लो कॉन्वेक्स लेंस है, प्लेनो कॉन्वेक्स लेंस है, कॉन्केव लेंस है, प्लेनो कॉन्वेक्स लेंस है, उसका फोकल लेंथ तो टू बटा focal length of lens, lens का फोकल लेंथ दो बार लिया है, क्यों two times of focal length of lens क्यों लिया है, क्योंकि दो बार रिफ्रैक्शन हो रहा है, plus one divided by focal length of mirror. और ये तुम्हारा जो सॉल्व करके आएगा उससे फोकल लेंथ मिलेगा। अब फोकल लेंथ अगर पॉजिटिव आ गया तो कौन केव मिरर जैसा बिहेव करेगा, कॉन्वेक्स मिरर जैसा बिहेव करेगा। और यहां पे सॉल्व करके अगर फोकल लेंथ निगेटिव आ गया तो कौन केव मिरर जैसा बिहेव करेगा। यहां पर ध्यान से देखिएगा, यह है आपका एक बाई कॉन्वेक्स लेंस, इसको सिल्वर करने से यह मिरर बन गया, ये पूरा मिरर बन गया। इस मिरर का जो फोकल लेंथ आएगा उसको निकालने का तरीका है वन अपॉन एफ नेट बराबर minus two times of focal length of lens. इस पूरे लेंस का फोकल लेंथ यहां पुट करो, प्लस किस तरह के सरफेस को इसने पॉलिश किया है, कॉन्केव सरफेस को, तो one upon focal length of concave mirror, ये पूरा रखो विथ प्रॉपर साइन के साथ। तो ये साइन के साथ तुम्हारा नेट फोकल लेंथ आ जाएगा मिरर का। अगर ये फोकल लेंथ तुम्हारा पॉजिटिव आया तो तुम क्या समझोगे, कॉन्वेक्स मिरर है मेरा, और फोकल लेंथ निगेटिव आ गया तो क्या समझोगे, कॉनकेव मिरर है मेरा। क्लियर है क्या ये बातें, क्लियर है क्या ये बातें?
ठीक है, अब सुनो, अब सुनो, लास्ट क्वेश्चन पे डाउट, साइन में डाउट है ना, वो साइन में डाउट होना भी चाहिए, कोई दिक्कत नहीं, थोड़ा थोड़ा डाउट रहेगा, सब कैसे सीख जाओ, थोड़ा डाउट है। तो यहाँ भी साइन में डाउट होगा, क्यों? क्योंकि अब ये लेंस देखो कैसा है, ये कॉन्केव लेंस है तो फोकल लेंथ यहाँ पे निगेटिव रखोगे, और कॉन्वेक्स लेंस है तो फोकल लेंथ पॉजिटिव रखोगे, फिर फोकल लेंथ वैल्यू पुट करोगे, ये पॉजिटिव, फिर निगेटिव, फिर निगेटिव निगेटिव, फिर पता नहीं पॉजिटिव निगेटिव, फिर पॉजिटिव निगेटिव के टर्म्स में देखोगे कि तुम्हें मैं डायरेक्टली एक एम आर स्टार दे दूँ। एनसीईआरटी में किताबों में कहीं पढ़ोगे तो यही बताया जाता है सिल्वरिंग ऑफ लेंस का फॉर्मूला, और यही सही है। और तुमको भी अगर डायरेक्ट फॉर्मूला पूछे तो यही लिखना है। एग्जाम में डायरेक्ट फॉर्मूला पूछ रहा है, डायरेक्ट फॉर्मूला पूछ रहा है एग्जाम में तो यही लिखोगे। हाँ, <clears throat> लेकिन अगर तुम आंसर निकालने जाओगे तो तुम्हारा ऐसी तैसी हो जाएगा। कैसे? अगर मान लो ये लेंस हुआ तो, सर एक मिनट, ये लेंस हुआ तो ये बाई कॉनकेव लेंस है, <clears throat> बाई कॉनकेव लेंस है तो इसका फोकल लेंथ निगेटिव होता है, तो सर इसको माइनस में रखना पड़ेगा। और यहाँ पे जो लेंस है वो कैसा है, कॉन्वेक्स लेंस है, देखो ना कॉन्वेक्स नहीं बन रही है, कॉन्वेक्स लेंस है, इसको पॉजिटिव रखना पड़ेगा। फिर इस माइनस को ध्यान में रखते हुए सॉल्व करना पड़ेगा, मतलब there are so many plus and minus. अच्छा ये लेंस है तो, ये लेंस है तो सर ये तो प्लेनो कॉन्वेक्स लेंस है और कॉनकेव मिरर है। Sir there are so many negatives and positives, there are so many negative and positive. लेकिन डायरेक्ट फॉर्मूला पूछेगा तो यही बताओगे, मैं फिर से बता देता हूँ। ये पूरा कॉम्बिनेशन एक मिरर की तरह बिहेव करेगा, उस मिरर का जो नेट फोकल लेंथ होगा वन अपॉन एफ नेट बराबर minus two times of focal length of lens plus one upon focal length of mirror, minus two times of focal length of lens plus one upon focal length of mirror. ये तुम्हारा एक्चुअल में फॉर्मूला है, ठीक है। अब मैं तुम्हें इसका सवाल का सॉल्यूशन निकालने के लिए एक आसान सा फॉर्मूला बताता हूँ, ठीक है, जो इजी होगा और तुम डायरेक्ट निकाल सकते हो, ठीक है। तो देखो वन अपॉन एफ नेट बराबर two times of F L plus one upon F M, mod mod mod. Sir mod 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 क्यों? मॉड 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 मतलब तुम्हें कहीं भी प्लस माइनस लेने की जरूरत नहीं है। सर अगर कॉन्केव लेंस हुआ तो माइनस नहीं लेंगे ना, मैग्नीट्यूड ले लो बस।
सर अगर सिर्फ मैग्नीट्यूड ही लेना है तो इस सवाल और इस सवाल का सॉल्यूशन तो एक ही जैसा निकालेंगे। क्यों? अभी दोनों सवाल का सॉल्यूशन सेम हो जाएगा। क्यों सेम हो जाएगा? भाई ये कॉनकेव मिरर हो या कॉन्वेक्स मिरर हो, हमें दोनों को तो मैग्नीट्यूड लेना है, तो फोकल लेंथ तो सेम ही आएगा। कॉन्वेक्स लेंस हो या कॉनकेव लेंस हो, फोकल लेंथ तो वही आएगा, मैग्नीट्यूड ले लो। तो अलग अलग सवाल सॉल्व करना नहीं होगा, सबसे पहली बात। दो सवाल का सॉल्यूशन सेम हो जाएगा, पहला एडवांटेज। दूसरा एडवांटेज, कोई भी प्लस हो माइनस हो, धैल मतलब नहीं है मुझे, कोई मतलब नहीं है। कोई भी लेंस हो, कोई भी मिरर हो, मुझे कोई मतलब नहीं है, सबका मैग्नीट्यूड लूंगा बस। उसके बाद <clears throat> अगर कॉन्वेक्स लेंस को सिल्वर्ड किया है तो वो कॉनकेव मिरर जैसा बिहेव करेगा, और अगर कॉन किसी तरह के कॉनकेव लेंस को अगर सिल्वर्ड किया, कॉनकेव लेंस को सिल्वर्ड किया, ये कॉन्वेक्स लेंस है ऊपर वाला, ऊपर वाला क्या है? कॉन्वेक्स लेंस, ऊपर वाला क्या है? Convex lens, convex lens, convex lens को सिल्वर्ट किया तो कॉनकेव मिरर होगा, कॉनकेव लेंस को सिल्वर्ट किया तो कॉन्वेक्स मिरर होगा। खत्म। सीधा उसका नेचर उल्टा कर दो, खत्म हो जाएगा। सर ये कैसे पता चला? बेटा सारे सवाल मैंने पहले सॉल्व किए प्रॉपर एक्चुअल फॉर्मूले से, और लास्ट में जो रिजल्ट आया उसका कंक्लूजन मैं तुम्हें दे रहा हूं। ये बहुत ज्यादा मेहनत का नतीजा है, कोई भी एक्सेप्शनल केस यहां पे नहीं है। डायरेक्ट मैंने सारे सवाल सॉल्व करके ध्यान से जब रिजल्ट निकाले तो ये रिजल्ट मिला। उस रिजल्ट को मैं आपके सामने पेश कर रहा हूं यूजीपीएम की तरफ से। तो सिर्फ मैग्नीट्यूड लेके सॉल्व करें आप, और अगर कॉन्वेक्स लेंस को सिल्वर्ट किया है तो ओवरऑल कॉनकेव मिरर जैसा बिहेव करेगा, और कॉनकेव लेंस को सिल्वर्ट किया है, कॉन्वेक्स लेंस कॉनकेव मिरर और कॉनकेव लेंस कॉन्वेक्स मिरर जैसा बिहेव करेगा। बस खत्म। आइए सवाल करते हैं तो चीजें आपको समझ आएंगी, सवाल करते हैं तो चीजें आपको समझ आएंगी। पहला केस लेते हैं, case one, biconvex lens. Biconvex lens को सिल्वर्ट कर दिया, जिसका रेडियस ऑफ कर्वेचर है R, radius of curvature, radius of curvature R है। आइए तो <coughs> वन अपॉन एफ नेट, हमें मैग्नीट्यूड की ही बात करनी है, is equal to two times of focal length of lens plus one upon focal length of mirror. सिर्फ मैग्नीट्यूड लिखना है, टू बटा लेंस का फोकल लेंथ बोलो तो कैसा लेंस है ये? देखो बेटा ये लेंस है biconvex lens. Biconvex lens का फोकल लेंथ क्या होता है सर? आर बटा टू म्यू माइनस वन।
ये टू तो फॉर्मूले का है, इसका फॉर्मूला होगा आर बटा टू म्यू माइनस वन, पूरा ही लिख लेता हूं चलो। फोकल लेंथ ऑफ लेंस क्या होता है, बाई कॉन्वेक्स लेंस का आर बटा two mu minus one plus ये क्या है, मिरर है, मिरर का फोकल लेंथ क्या होगा, radius of curvature by two. ये कॉन्केव मिरर है जिसको तुमने सिल्वर्ट किया है, रेडियस ऑफ कर्वेचर अगर आर है तो उसका फोकल लेंथ क्या होगा, आर बाई टू। अब इसको ऊपर ले जाओ तो दो दो ये हो जाएगा तुम्हारा फोर म्यू माइनस वन, ये पूरा ऊपर जाएगा तो दो दूना चार mu minus one by R, ये हो जाएगा तुम्हारा टू ऊपर चला जाएगा तो two by R is equal to F net. अब इसको सॉल्व करो, इसको सॉल्व करो तो आर एलसीएम ले लो, one upon F net is equal to R LCM ले लो, आर एलसीएम लोगे तो ये होगा तुम्हारा four mu minus four plus two, तो एफ इज इक्वल टू आ रहा आर बटा फोर म्यू माइनस टू, ये आ रहा आंसर। और ये कैसा लेंस मिरर होगा, ये मिरर जैसा बिहेव करेगा, कैसा मिरर, ये होगा concave mirror of focal length this, और कॉनकेव मिरर का फोकल लेंथ वैसे क्या आता है, निगेटिव, तो ये focal length overall negative answer आएगा, ये हो गया, ये आंसर आएगा, कॉनकेव मिरर जैसा बिहेव करेगा। कहीं कोई दिक्कत है तो देख लो, नहीं है। केस टू देखो, और एग्जाम में तुम्हें डायरेक्ट यही पूछेगा इसका फोकल लेंथ क्या आएगा। ये कौन सा लेंस है बोलो, ये कौन सा लेंस है, तो ये है plano convex lens. Plano convex lens का प्लेन सरफेस सिल्वर्ट किया है। ये कौन था, biconvex lens. Biconvex lens, clear है बेटा। अब इसका focal length one upon F is equal to two times of focal length of lens. Lens कैसा है सर, ये प्लेनो कॉन्वेक्स लेंस है। प्लेनो कॉन्वेक्स लेंस का फोकल लेंथ होता है आर बटा म्यू माइनस वन, यही तो होता है। यहां पे क्या लिखा है, आर बटा टू म्यू माइनस वन, ये होता है सिंपल आर बटा mu minus one plus <clears throat> mirror का फोकल लेंथ क्या होगा, तो प्लेन मिरर का फोकल लेंथ होता है इनफाइनाइट। तो one upon F is equal to, ये ऊपर चला जाएगा तो टू म्यू माइनस वन बटा आर प्लस जीरो, तो फोकल लेंथ बराबर आएगा आर बटा टू म्यू माइनस वन, खत्म आंसर।
खत्म, आंसर आ गया आर बटा टू म्यू माइनस वन। कौन सा लेंस होगा? <clears throat> सॉरी, कौन सा मिरर जैसा बिहेव करेगा? Concave mirror, concave mirror of this focal length. क्यों? क्योंकि कॉन्वेक्स लेंस था। अगर इसको सिल्वर्ड कर दिया हमने, इसको, ये केस थर्ड है तुम्हारा, ध्यान से देखिएगा। लेंस कैसा है? लेंस तो प्लेनो कॉन्वेक्स था, लेकिन सिल्वर्ड जो हमने फेस किया है वो इसका कर्व्ड सरफेस फेस किया, ये है। इस केस में जब तुम फोकल लेंथ निकालोगे इस केस में, तो one upon F is equal to one upon focal length of lens. तो लेंस तो ये होगा आर बटा म्यू माइनस वन, क्योंकि प्लेनो कॉन्वेक्स लेंस है, है तो ये प्लेनो कॉन्वेक्स लेंस, ऐसा हो या ऐसा हो एक ही चीज है। तो आर बटा mu minus one plus, plus ध्यान दीजिएगा ये कॉनकेव लेंस है तो इसका फोकल लेंथ हो जाएगा आर बाई टू। यहां पे म्यू माइनस, अच्छा टू फॉर्मूले में था, टू फॉर्मूले में था, तो two divided by R mu minus one, और यहां पे हो जाएगा focal length R by two. इसको ऊपर ले जाओ तो one upon F is equal to होगा two mu minus one divided by R plus two by R. अगर हम इसका एलसीएम ले ले आर तो होगा टू म्यू माइनस टू, देखो टू को अंदर two mu minus two plus two, तो two plus two minus two cut जाएगा, तो फोकल लेंथ आ रहा है आर बटा टू म्यू। ये फोकल लेंथ का फॉर्मूला होगा आर बटा टू म्यू। ये आपके तीन मेजर केस हैं। अब इस एमआर स्टार से फायदा क्या हुआ कि तुम्हें प्लस माइनस कहीं सोचना ही नहीं पड़ा, डायरेक्ट तुमने निकाल लिया। और ये भी कैसा होगा? कॉनकेव मिरर जैसा होगा, कॉनकेव मिरर जैसा होगा। और इसका डबल फायदा अब मैं दिखाता हूं। सर डबल फायदा क्या? अब देखो इसका डबल फायदा, डबल फायदा ये कि अगर तुम्हारा ये लेंस है और इसको तुमने सिल्वर्ड कर दिया तो इसके फोकल लेंथ का आंसर यही होगा। अगर तुम चाहते हो तो मैं तुम्हारे सामने प्रूफ करके निकाल दूंगा, ये आएगा आंसर, यही आएगा आंसर। और इसका बिहेवियर होगा कॉन्वेक्स मिरर जैसा, कॉन्वेक्स मिरर, क्योंकि लेंस कैसा है? कॉनकेव लेंस को सिल्वर्ड किया, कॉनकेव मिरर, ये आंसर आ गया। क्यों भाई? क्योंकि इसका जो फोकल लेंथ होता है कॉन बाई कॉनकेव लेंस का, वही तो बाई कॉन्वेक्स लेंस का होता है। और ये वाला कॉनकेव लेंस था, कॉनकेव मिरर था, ये वाला पार्ट कॉनकेव मिरर था, और ये तुम्हारा है कॉन्वेक्स मिरर। फर्क तो प्लस माइनस का पड़ेगा, मैग्नीट्यूड तो एग्जैक्टली सेम आएगा। इतना ही नहीं, अभी और सुनिए, अगर ये लेंस है उसका भी आंसर यही होगा, और अगर ये लेंस है, गर्दा उड़ा दिए भाई, तुमको समझ नहीं आया लेकिन गर्दा उड़ गया, ये आंसर आएगा। नेचर उल्टा हो जाएगा बस, नेचर उल्टा हो जाएगा बस।
सिल्वर्ड किसको करोगे? इसको, प्लेन को सिल्वर्ड करो। समझ आया? आर बटा फोर म्यू माइनस टू। अब चलो मैं मान लो कि तुम्हें एक रैंडम क्वेश्चन देता हूं, ये देता हूं, इसका फोकल लेंथ क्या होना चाहिए? तो इसका फोकल लेंथ अभी निकाला, F is equal to plane surface को कर्व किया था तो क्या आया था? आर बटा टू म्यू माइनस वन, यही आया था क्या? क्योंकि प्लेन सरफेस को कवर्ड किया था, हाँ आर बटा टू म्यू माइनस वन, देखो तो यही है क्या? आर बटा टू म्यू माइनस वन, देखो क्योंकि प्लेन को हमने वो किया था आर बटा टू माइनस वन। और कैसा मिरर होगा? कॉनकेव मिरर होगा। इसका क्या होगा? इसका भी होगा आर बटा टू म्यू माइनस वन, यही होगा आर बटा two mu minus one convex mirror होगा, क्योंकि कॉनकेव लेंस को सिल्वर्ट किया कॉन्वेक्स मिरर होगा। इसका क्या होगा? प्लेन सरफेस को हमने कब नहीं किया, इस वाले सरफेस को किया है, तो आर बटा R F is equal to R बटा टू म्यू। देखो F is equal to R बटा टू म्यू क्यों? देखो यही तो है, प्लेनो कॉन्वेक्स को सिल्वर्ट किया आर बटा टू म्यू, प्लेनो कॉनकेव को सिल्वर्ट किया, देखो देखो plano convex plano convex lens को सिल्वर्ट किया आर बटा टू म्यू। इसका नेचर कैसा होगा? कॉन्वेक्स मिरर जैसा। इसका क्या है focal length? F is equal to R four mu minus two, यही था क्या? F is equal four, four mu minus two, ये था। ये होगा कॉनकेव मिरर जैसा, कॉनकेव मिरर जैसा। इधर देखो, ये तो कर लिया तुमने। ये क्या होगा? F is equal to R four mu minus two convex mirror जैसा। कॉनकेव लेंस है, बाई कॉनकेव लेंस है, तो कॉन्वेक्स मिरर जैसा होगा। खत्म। समझ आया कि नहीं आया बताओ? बहुत इजी है। और वैसे भी थोड़ा ध्यान से देखोगे तो चार ही तो आंसर है, चार ही तो आंसर है। अगर इसको किया है तो F is equal to, F is equal to R बटा फोर म्यू माइनस टू, ये आया था। अगर प्लेन को सिल्वर्ड कर दूं मैं, प्लेन को सिल्वर कर दूं तो F is equal to R बटा टू म्यू माइनस वन आ रहा है। टू म्यू माइनस वन ही है, हाँ टू बार है, टू बार है, गलत लिख रहा हूं, टू बार है, two mu minus one, two बाहर है, <clears throat> मैंने कहीं गलती किया क्या? हाँ टू बार है, टू म्यू माइनस वन सही लिखा है अभी, टू म्यू माइनस वन सही लिखा है अगर प्लेन को हम करते हैं तो। और अगर कर्व्ड सरफेस को करते हैं और इसको प्लेन रखते हैं तो F is equal to R बटा टू म्यू, यही तो है। बाकी तुम्हें निकालना भी मैंने सिखा दिया, बाकी निकालना भी मैंने सिखा दिया है।
इस पर डायरेक्ट ऐसे ही सवाल पूछे जाते हैं। ये सवाल देखो, अच्छे से सवाल पढ़ना, कर पाओगे तुम। लेंस और कॉन्वेक्स मिरर के कॉम्बिनेशन पे सवाल है। Find value of D, find value of D, देखो find value of D so that object and image will coincide, image formed on the object itself. जहां इमेज है, ऑब्जेक्ट है, वहां पर इमेज बनेगा। क्या लिख रहा है ये देखो, ये लिख क्या रहा है, image formed on the object itself. क्या लिख रहा है, image formed on the object itself, image formed on the object itself, image formed on the object itself. Find the value of D so that object and image will coincide. Image formed on the object itself. Image formed on the object itself. तो उसके लिए D क्या होगा, इसका फोकल लेंथ है 10, इसका फोकल लेंथ भी है 10, और ऑब्जेक्ट को रखा है 15 सेंटीमीटर पे। अच्छा, ऑब्जेक्ट को 15 पे रखा है, ओके। अच्छा सवाल है। एक काम करते हैं, इंसिडेंट रे जो यहां पे जाएगा वो रिफ्रैक्ट करके, देखो कन्वर्जिंग है तो इस लाइन पे तो जाएगा नहीं, कहीं रिफ्रैक्ट करेगा, तो इस लेंस की वजह से कहीं इमेज बनेगा। तो लेंस की वजह से कहां इमेज बनेगा वो निकाल लेते हैं। लेंस फॉर्मूला होता है, लेंस फॉर्मूला होता है, लेंस फॉर्मूला होता है one upon V minus one upon U is equal to one upon F. क्या होगा, one upon V minus one upon U is equal to one upon F. ये लेंस फॉर्मूला है, ये लेंस फॉर्मूला है, one upon V minus one upon U is equal to one upon F. ठीक है भाई, यू की वैल्यू क्या दी हुई है, माइनस पंद्रह। देखो यहां पे ऑब्जेक्ट रखा है तो इस ऑप्टिकल सेंटर से इधर होगा तो माइनस पंद्रह, तो यहां पे रखेंगे वन अपॉन we minus पंद्रह, ये minus minus plus one upon fifteen is equal to focal length की वैल्यू दी हुई है दस, पॉजिटिव फोकल लेंथ है दस, तो one upon V is equal to एक बटा दस माइनस एक बटा पंद्रह। अगर तीस एलसीएम ले लेते हैं तो दस तीय तीस माइनस दो, तो ये आएगा v is equal to आएगा तुम्हारा thirty centimetre. V is equal to thirty centimetre मतलब थर्टी सेंटीमीटर पे इमेज बनेगा, थर्टी सेंटीमीटर पे इमेज बनेगा, यहां पे इमेज बना थर्टी सेंटीमीटर। अब ये जाके मिरर से इंटरेक्ट करेगा, ये जाके किससे इंटरेक्ट करेगा? मिरर से इंटरेक्ट करेगा। और मिरर कैसा है? कॉन्वेक्स मिरर है। ये अपने पाथ पर रिट्रेस कब करेगा? तो जब ये पाथ पे रिट्रेस तभी करेगा ना जब आई इसका जीरो हो, लेकिन आई जीरो हो कैसे सकता है? आई जीरो तो हो ही नहीं सकता यार, लेंस तो यहां रखा है, मिरर तो यहां रखा है। अच्छा मिरर यहां रखा है, सेंटर ऑफ कर्वेचर इसका यहां होगा, तो सेंटर ऑफ कर्वेचर से नॉर्मल तो ये है, इसके अलोंग तो जा ही नहीं रहा। अच्छा एक मिनट एक मिनट एक मिनट, आया आइडिया आइडिया आइडिया, मतलब इमेज यहां नहीं बनेगा थर्टी सेंटीमीटर। अगर मैं ये बोलूं कि इमेज कहीं यहां बन रहा है, ये टोटल है थर्टी सेंटीमीटर, यहां से यहां कहीं जाके बनना चाह रहा है, इमेज कहीं यहां जाके बनना चाह रहा है, यहां पर ये जो रिफ्रैक्टर है थर्टी सेंटीमीटर यहां पर इमेज बनाना चाह रहा है ये लेंस, ड्यू टू लेंस। और जहां इमेज बनना चाह रहा है वो इसके पोल से सेंटर ऑफ कर्वेचर है। तो जो ये रे इंसिडेंट रे मिरर पे आके फॉल करेगा, ये इंसिडेंट रे हो गया इस मिरर के लिए, मिरर पे आके फॉल करेगा। अगर ये सेंटर ऑफ कर्वेचर से जाता हुआ महसूस हुआ तो क्या ये उसी पे रिफ्लेक्ट हो जाएगा? ओ भाई साहब, उसी पे रिफ्लेक्ट हो जाएगा, उसी पे रिफ्लेक्ट हो जाएगा। तो यहां पे आके ये फाइनली अगर इंसिडेंट रे रिफ्रैक्टेड रे के पाथ में आएगा तो यहां पे रिफ्रैक्टेड रे इंसिडेंट रे पे चला जाएगा, यहां पे इमेज बनेगा। तो ये तभी हो सकता है जब ये टोटल तुम्हारा थर्टी सेंटीमीटर हो और ये सेंटर ऑफ कर्वेचर मतलब यहां से ये बीस सेंटीमीटर हो। थर्टी में से बीस घटाओगे तो डी की वैल्यू दस सेंटीमीटर आनी चाहिए, दस सेंटीमीटर आनी चाहिए। भाई साहब मजा आया कि नहीं आया बताओ, बोलो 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 मुन्ना, बोलो बोलो बोलो। तो रे तीन बार वास्तविकता में इंटरेक्ट कर रहा है इंस्ट्रूमेंट से। एक बार इंटरेक्ट किया इस लेंस से, फिर इंटरेक्ट किया इस मिरर से, फिर मिरर से अगर आई जीरो है तभी आई जीरो होगा, जब वो सेंटर ऑफ कर्वेचर पे जाता हुआ दिखाई देगा तो उसी पे रिफ्लेक्ट हो जाएगा, आर जीरो होगा। और फिर यहां से इंटरेक्ट किया इस लेंस से। इसका आंसर ना पचास होता अगर ये कॉनकेव मिरर होता तो। इसी में इस मिरर को अगर मैं कॉनकेव मिरर बना दूं, कॉनकेव मिरर बना दूं, सोचो अगर ध्यान से, ये लेंस है और ये कॉनकेव मिरर बना देता हूं, यहां पे यू रखा है हमने 15 सेंटीमीटर पे, तो 15 सेंटीमीटर पे यू रखा, फोकस अगर 10 है तो इमेज कहां पे बनेगा? 30 पर। इमेज कहां पे बनेगा? 30 पर। तो यहां से 30 सेंटीमीटर पर इमेज बना, ये सेंटर ऑफ कर्वेचर है, यहां पे 30 सेंटीमीटर पे इमेज बना। अगर ये 30 सेंटीमीटर पे इमेज बन रहा है तो ये जो रेज आएगा वो यहां पे आके इंसिडेंट करेगा। अगर ये सेंटर ऑफ कर्वेचर से पास होता हुआ दिखाई दिया तो इसी पे वापस आ जाएगा। तो मतलब ये तुम्हारा आर के बराबर है, मतलब टू एफ के बराबर हो गया, ये इसके टू टाइम्स ऑफ फोकस के बराबर हो गया। अगर इसका फोकस था 10, अगर इसका फोकस मैं बोलूं 10, तो ये हो गया यहां से यहां तक 20 और यहां से यहां तक 30, तो 50 आता है आंसर। लेकिन ये कॉन्वेक्स मिरर था और मैंने देखा तुम्हारे, तुम्हारे सामने मैंने यहां पे यहां से 30 यहां तक लेके देखा था, तो भाई ये इंसिडेंट रे अगर आया तो ऐसे फॉल करेगा, जबकि यहां पर नॉर्मल तो ये हो गया। तो अगर ये नॉर्मल हो गया तो ये इंसिडेंट रे नॉर्मल के अलॉन्ग है ही नहीं। हाँ, लेकिन अगर यहां से 30 सेंटीमीटर यहां हो और एग्जैक्टली सेंटर ऑफ कर्वेचर ये हो, ये इंसिडेंट रे ऐसे आ रहा, अब यहां पे नॉर्मल प्लॉट कर दो, सेंटर ऑफ कर्वेचर ज्यादा हो ये नॉर्मल होगा, तो नॉर्मल पे इंसिडेंट किया तो उसी पे रिफ्लेक्ट हो जाएगा मिरर से। तो यहां से यहां तक टोटल आंसर होता 30 प्लस 20 50, कॉनकेव मिरर के केस में। ऐसा सवाल हमने पहले भी किया था भाई, और ऐसे ही ये क्वेश्चन नीट में पूछा था, नीट 21 में। ये रहा वो सवाल, ये रहा वो सवाल, देखिए ध्यान से, इसको करते हैं। A point object is placed at a distance of 60 centimeter from a convex lens. Convex lens से 60 सेंटीमीटर पर एक ऑब्जेक्ट रखा है। A point object is placed at a distance 60 centimeter from the convex lens of focal length 30 centimeter. Convex lens of focal length 30 centimeter. Focal length 30 centimeter. If a plane mirror were put perpendicular to the principal axis on the lens at a distance 40 centimeter from it, यहां से 40 सेंटीमीटर पर ये रखा है, then final image would be formed at a distance of, final image कहां बनेगा, फाइनल इमेज कहां बनेगा? तो सुनो अच्छे से, पहले लेंस के लिए हम फॉर्मूला लगाएंगे। सबसे सॉल्यूशन मैं यहां लिख रहा हूं, सबसे पहले लेंस फॉर्मूला लगाएंगे। तो 1 upon v minus 1 upon u is equal to 1 upon f. हमें इमेज डिस्टेंस निकालना है, ऑब्जेक्ट डिस्टेंस दे दिया है माइनस साठ, माइनस आठ रखेंगे तो प्लस आठ हो जाएगा, उधर जाके प्लस, माइनस सिक्सटी हो जाएगा। फोकस तुम्हारा 30 है, वन अपॉन तीस माइनस वन अपॉन सिक्सटी, सही लिखा है क्या? एकदम सही है। तो वन अपॉन वी हो जाएगा, तो अगर तुम सिक्सटी एलसीएम ले लेते हो तो ये दो माइनस एक, सही लिख रहा हूं, साठ अगर एलसीएम ले लिया तो दो माइनस एक, तो v is equal to sixty आ गया, v is equal to sixty centimetre आ गया। अरे ऑब्जेक्ट भी सिक्सटी, इमेज भी सिक्सटी, अरे यार ये तो बनना ही था क्योंकि इसका फोकल लेंथ थर्टी है, सिक्सटी पे रखा मतलब टू एफ पे रखा। अरे यार, पक, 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 पक पक पक। सॉल्यूशन ऐसे लिख, object is at object u बराबर टू एफ, तो v बराबर टू एफ, मतलब v बराबर 60 सेंटीमीटर बनेगा उधर, v बराबर 60 सेंटीमीटर भी इधर बनेगा, सेम साइज का बनेगा। तो यहाँ से 60 सेंटीमीटर पे इमेज बनाना चाहेगा, तो ये इंसिडेंट रे आया, ये इंसिडेंट रे ऐसे जाएगा और यहाँ से 60 सेंटीमीटर पे, अगर ये 40 है तो यहाँ से 20 सेंटीमीटर इधर पहला इमेज लेंस बनाना चाहेगा। तो लेंस का जो रिफ्रैक्टेड रे है वो 60 सेंटीमीटर पे जाके कट करना चाहेगा, लेकिन बीच में आ जाएगा मिरर, मिरर यहाँ आ गया। तो मिरर के लिए, मिरर के लिए ये वर्चुअल ऑब्जेक्ट हो जाएगा 20 सेंटीमीटर पे, क्योंकि ये कन्वर्जिंग इंसिडेंट रे है। अब वर्चुअल ऑब्जेक्ट हो जाएगा मिरर के लिए, object for mirror, object for mirror. अगर ऑब्जेक्ट के लिए ये, आ, सॉरी, मिरर के लिए ऑब्जेक्ट है तो इसका इमेज डिस्टेंस ऑब्जेक्ट डिस्टेंस के बराबर, मतलब यहाँ पे इमेज बनेगा, तो ये रिफ्लेक्ट होके यहाँ इंसिडेंट करेगा, यहाँ पे इमेज बनेगा। कितने सेंटीमीटर पे? 20 सेंटीमीटर पे, 20 सेंटीमीटर पे इमेज बनेगा। <clears throat> तो ये जो रिफ्लेक्टेड रे आगे कंटिन्यू करेगा और इस लेंस पर आके इंसिडेंट करेगा। जब इस लेंस पर आके इंसिडेंट करेगा तो ये जो इमेज होगा आई टू, वो इस लेंस के लिए ऑब्जेक्ट होगा। ये टोटल 40 था, यहाँ से ये 20 है, तो ये ऑब्जेक्ट डिस्टेंस हो जाएगा 20। तो again for lens, again for lens, lens के लिए हम फिर से देखेंगे one upon V minus one upon minus twenty. ये ऑब्जेक्ट जो है प्लेन मिरर का इमेज इस लेंस के लिए ऑब्जेक्ट की तरफ बिहेव करेगा, ऑब्जेक्ट डिस्टेंस हो गया माइनस ट्वेंटी बराबर one upon thirty, focal length positive है। ये प्लस माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, उधर जाके माइनस, तो one upon V is equal to one upon thirty minus one upon twenty. LCM ले लेंगे सिक्सटी, बीस तिहाई साठ, तीन माइनस दो, तो वन अपॉन सिक्सटी आ रहा। वन अपॉन सिक्सटी तुम्हारा पॉजिटिव में आ रहा, मतलब v is equal to sixty centimetre पर इमेज बनेगा। यहाँ से पॉजिटिव आ रहा है कि निगेटिव, एक बार देख लो। तीस दूना दो माइनस तीन, गलत कर दिया, दो माइनस तीन बाई साठ, तो minus one upon sixty. Minus one upon sixty मतलब कहीं यहाँ से सिक्सटी सेंटीमीटर पे पीछे इमेज बनेगा। सिक्सटी सेंटीमीटर यहाँ पे, ये चालीस, तो बीस सेंटीमीटर प्लेन मिरर से, तो डी तुम्हारा आंसर हो जाएगा twenty centimetre from the plane mirror and it would be the virtual image, क्योंकि वी तुम्हारा क्या आ रहा है यहाँ पे, निगेटिव आ रहा है। तो वी निगेटिव का मतलब जो इंसिडेंट रे आया है उसी इंसिडेंट रे के तरफ, उसी तरफ पीछे में कहीं इमेज बनेगा, यहाँ से साठ पर, यहाँ से साठ पर, यहां से 60 पर पीछे, यहां से 60 पर पीछे, प्लेन मिरर यहां से 40 पर है तो प्लेन मिरर से 20 सेंटीमीटर पीछे, मतलब यहां कहीं इमेज बनेगा, यहां से 60 पीछे, तो प्लेन मिरर से 20 सेंटीमीटर पर वर्चुअल इमेज, क्योंकि we negative आया है। तो यहां पर जो फाइनल इमेज बन रहा है जिसकी पोजीशन आप निकाल रहे हो वो कौन सा इमेज है? पहला इमेज है, दूसरा इमेज है कि तीसरा इमेज है? अगर ढंग से देखें हम तो कौन सा इमेज बन रहा है, पहला, दूसरा या तीसरा? पहला, दूसरा या तीसरा, कौन से इमेज की पोजीशन बता रहे हो आप? तो फाइनली जो आप बता रहे हो ना, ये रे कहीं आता हुआ दिखाई देगा रिफ्रैक्टेड रे, और ये पीछे जाके मिल रहा है 60 सेंटीमीटर पे। तो कौन से इमेज की पोजीशन आप बता रहे हो? तीसरे इमेज की पोजीशन बता रहे हो, थर्ड। और यही सवाल 99% बच्चे, क्या मैं बोल रहा हूं, क्या मैं बोल रहा हूं, ध्यान से सुनना, 99% बच्चे गलत करके आए थे, 99% बच्चे गलत करके आए थे। हाँ, ये मुश्किल सवाल था थोड़ा। 99% बच्चे इस सवाल को गलत करके आए थे एग्जाम। क्लियर है? 99% बच्चे। नेक्स्ट देखिए prism. The angle between the polished face of the prism is called refracting angle और एंगल ऑफ प्रिज्म। प्रिज्म किसको बोलते हैं? ये प्रिज्म है क्या? ये प्रिज्म है क्या? हाँ है ना, ये प्रिज्म है क्या? ये सिंपल एक ग्लास का रेक्टेंगुलर सीट है, है ना? क्या मैं इसको प्रिज्म बोल सकता हूं? ये प्रिज्म है। क्या ये प्रिज्म है? मुझे बताइए, क्या ये प्रिज्म है? <clears throat> No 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 या no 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 yes no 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 नहीं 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 ना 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 ना। तो 90% बच्चों का जवाब है ना, कुछ परसेंट बच्चों का जवाब है यस। तो मैं क्या बोलूं? अच्छा मान लो इंसिडेंट रे ऐसे आया इस पर, ये इंसिडेंट रे आया, अगर ये ग्लास में जाएगा तो नॉर्मल से पास जाएगा कि दूर से? नॉर्मल से थोड़ा पास जाएगा, तो नॉर्मल से ये थोड़ा पास आ गया। देखो नॉर्मल से अच्छा, नॉर्मल से पास उधर, ये नॉर्मल से देखो पास आ गया। अब इस पे फॉल किया, फिर जब ग्लास एयर में जाएगा तो नॉर्मल से थोड़ा दूर जाएगा और इस लाइन पे रिफ्रैक्टेड रे जाएगा, और ये तुम्हारा डॉटेड लाइन ऐसे, अगर ये ग्लास प्लेट नहीं होता तो इधर जाता। अगर ग्लास प्लेट है, मान लीजिए टी मोटाई का ग्लास प्लेट है, तो ये थोड़ा सा लेटरली नीचे शिफ्ट हो गया, ये गया। अब डेविएशन बता दो कितना है इसमें, डेविएशन अगर ये आई एंगल पे इंसिडेंट किया, इस रेक्टेंगुलर ग्लास सीट की मोट-, सीट की मोटाई है टी, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है म्यू, तो डेविएशन कितना हुआ है? डेविएशन कितना हुआ है? ये स्लैब है ना, सिंपल एक ग्लास का स्लैब है जिसकी मोटाई टी है, एक ग्लास स्लैब है जिसकी मोटाई टी है बेटा, एक ग्लास स्लैब है जिसकी मोटाई टी है, तो ऐसे डेविएशन कितना हुआ? मैं डेविएशन पूछ रहा हूं, ये कह रहा है छुट्टी, नहीं समझ में आया। भाई मेरे गड़बड़ कर दोगे तुम एग्जाम में, मुझे पक्का भरोसा है। ये एक ग्लास का स्लैब है जिसकी मोटाई है टी, इसकी रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है म्यू, यहां पर नॉर्मल से आई एंगल पे एक लाइट इंसिडेंट किया। तो अगर ये ग्लास प्लेट नहीं होता तो इस लाइन पे जाता, ग्लास प्लेट है तो थोड़ा नॉर्मल के पास जाएगा, फिर यहां पे नॉर्मल से दूर ऐसे जाएगा इस रे के पैरेलल। तो यहां पे डेविएशन कितना हुआ, ये मैंने आपको शायद पढ़ा ही नहीं है ना। हां, अगर लैटरल शिफ्ट हुआ तब तो तुम निकाल लोगे, लैटरल शिफ्ट तो निकाल लोगे, ये lateral shift, lateral shift, lateral shift होगा टी, इसकी मोटाई T, sine I minus R बटा कॉस आर, यही था लेटरल शिफ्ट, बिल्कुल। डेविएशन कितना हुआ? जीरो, गधा कहीं का। फिर डेविएशन जीरो कैसे? अरे पैरेलल ही तो है। ये तुम्हारा अगर ग्लास प्लेट नहीं होता तो इस लाइन पे जाता, अभी इस लाइन पे जा रहा है, दोनों पैरेलल रहे हैं, तो डेविएशन कहां हुआ? डेविएशन जीरो है। अरे हाँ, अच्छा जितना एंगल ऑफ इंसिडेंट है उतना ही तो एंगल ऑफ इमरजेंस होगा। हाँ, तो ये एक्स एक्सिस आई एंगल पे आया, एक्स एक्सिस आई एंगल पे चला गया, गधा राम बेवकूफ, डेविएशन जीरो है। और ये प्रिज्म नहीं है, ये प्रिज्म नहीं है, लेकिन ये प्रिज्म है। कब प्रिज्म है? जब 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 यहां पे एक इंसिडेंट रे इस लाइन से इंटरैक्ट करने के बाद थोड़ा नॉर्मल से पास आके इस लाइन से इंटरैक्ट करेगा, और जब इस लाइन से इंटरैक्ट करेगा, यहां पे इंटरैक्ट करेगा, तो ये होगा नॉर्मल, इस लाइन पे जाना चाहिए था, ये नॉर्मल से दूर जाएगा कि पास आएगा? सर आपने नॉर्मल कहां खींचा है? इधर, ये नॉर्मल हो गया। हां, अब ये नॉर्मल से दूर जाएगा मतलब कहीं इधर जाएगा। अब बताओ अगर ये व्हाइट लाइट अपने पाथ को कंटिन्यू करता तो इधर जाता, हां अभी कहां जा रहा है? इधर जा रहा है। बताओ डेविएशन हुआ कि नहीं? भयंकर डेविएशन हुआ। अगर ये ग्लास प्लेट नहीं होता तो इस लाइन पे जाता, अभी इधर जा रहा है तो डेविएशन हुआ।
सर इस दोनों डायग्राम में फर्क क्या है? है तो ग्लास प्लेट ही, ग्लास स्लैब ही। फिर से देखो समझाता हूं, और अगर तुम ये बात समझ गए तो तुम प्रिज्म का 50% कंसेप्ट समझ गए बेटा। ये दोनों एकदम सेम ग्लास स्लैब है, टी मोटाई का, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स म्यू। यहां पर लाइट इस फेस पर इंसिडेंट किया आई एंगल पर। अगर ये ग्लास प्लेट नहीं होता क्या ये लाइट सीधा चला जाता? जी सरकार। अब ये क्या होगा सर? नॉर्मल से पास आएगा, ठीक है। अगर इस लाइन पे जाता लेकिन नॉर्मल है, नॉर्मल के पास आएगा। अब जाके इस फेस से इंटरेक्ट किया, यहां पे इंसिडेंट किया, नॉर्मल ये होगा क्या? हां। अब यहां पे नॉर्मल से और दूर जाएगा, मतलब इधर जाएगा, तो ये लाइट तुम्हारा रिफ्रैक्टेड रे हो गया। और ये तब होता, देखो ये डेविएशन आया कि नहीं आया? सर बहुत डेविएशन आया, तो साला इसमें डेविएशन क्यों नहीं आया, इसमें क्यों आ गया? क्योंकि यहां पे जो इंटरेक्ट कर रहा था लाइट, वो दो पैरेलल फेस से इंटरेक्ट कर रहा था, ये ग्लास का फेस और ये फेस। इन दोनों फेस के बीच में एंगल क्या है? जीरो। तो yes, this is a prism of prism angle, prism angle zero. और प्रिज्म एंगल जीरो था इसीलिए यहां पे डेविएशन जीरो जैसा दिखाई दिया। ये प्रिज्म है जिसका प्रिज्म एंगल जीरो है। और <clears throat> यहां पे इस लाइन से इंटरेक्ट किया और फिर इस लाइन से इंटरेक्ट किया, तो दो ऐसे फेस से इंटरेक्ट कर रहा है जो एक दूसरे से 90 डिग्री पर है। तो yes, this is prism of prism angle 90 degree, prism angle 90 degree. और तुम्हें ये प्रिज्म का शेप मैं अभी बना के दिखाता हूं, तू बोलेगा साला ये तो प्रिज्म ही है। देखो कैसे लाइट इस वाले पार्ट पे इंसिडेंट किया, यहां पे रिफ्रैक्ट होकर यहां से निकला है, यही मेन पार्ट है ना तुम्हारा। अगर मैं इसको तोड़ भी दूं तो कोई फर्क नहीं पड़ता है। अब मुझे बता, इसको तोड़ के मैंने कुछ ऐसे मिला दिया, ये प्रिज्म नहीं दिख रहा क्या तुम्हें? सर यह यही तो प्रिज्म होता है, देखो ये प्रिज्म हो गया। <laughs> ये प्रिज्म हो गया, यही तो प्रिज्म है। और जिस दो सरफेस से लाइट रिफ्रैक्ट करता है, पहला सरफेस या दूसरा सरफेस या ये उसका, दोनों सरफेस के बीच में जो एंगल होता है उसको प्रिज्म एंगल कहते हैं। ये ए तुम्हारा प्रिज्म एंगल हो गया। वही चीज तो था, इसको ऐसे पूरा बोलो या आधा बोलो, बात तो वही है। देखो ये प्रिज्म हो गया। बताओ कितने लोगों के एकदम दिल और दिमाग में मोक्ष की अनुभूति हुई, एक सुकून सा मिला कि क्या यार जोरदार प्रिज्म पढ़ा हमने। यहां पे डेविएशन जीरो क्यों है? क्योंकि दोनों रिफ्रैक्टिंग सरफेस के बीच में एंगल जीरो है, प्रिज्म एंगल जीरो है। यहां पे डेविएशन क्यों हुआ? क्योंकि प्रिज्म एंगल 90 डिग्री है। देखो ये एक रिफ्रैक्टिंग सरफेस, ये रिफ्रैक्टिंग सरफेस, दोनों के एंगल बीच में ए, ये प्रिज्म है, ये प्रिज्म है।
तो देखो भाई साहब प्रिज्म क्या होता है। The angle between the polished faces of the prism is called refracting angle और एंगल ऑफ प्रिज्म। रिफ्रैक्टिंग सरफेस, दो रिफ्रैक्टिंग सरफेस के बीच में जो एंगल होता है उसको कहते हैं हम, देखो ये हमने ट्रायंगुलर ग्लास सीट ले लिया। <coughs> मान लो लाइट यहां पे आया और यहां से कहीं से निकला, तो इसमें कौन सा एंगल ऑफ प्रिज्म होगा? A one, A two, A three. Angle of prism कौन सा होगा बताओ? A one, A two, A three. मान लो यहां पे आया, किसी तरीके से यहां पहुंचा, फिर यहां से निकल रहा है, कहीं से यहां से निकल रहा है, मान लो ये लाइट का गया है, तो एंगल ऑफ प्रिज्म किसको बोलोगे? ए वन को, ए टू को कि ए थ्री को? तो A one is angle of prism, angle of prism, not A two and A three, not A two and A three. A two and A three angle of prism नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? क्योंकि एक रिफ्रैक्टिंग सरफेस ये है और दूसरा रिफ्रैक्टिंग सरफेस ये है, दोनों रिफ्रैक्टिंग सरफेस के बीच का एंगल होता है एंगल ऑफ प्रिज्म। दोनों रिफ्रैक्टिंग सरफेस के बीच का एंगल होता है एंगल ऑफ प्रिज्म। दोनों रिफ्रैक्टिंग सरफेस के बीच का एंगल होता है एंगल ऑफ प्रिज्म। क्लियर? क्लियर है? देखो इधर, <clears throat> अब हम असली प्रिज्म बनाते हैं। आओ असली प्रिज्म बनाते हैं जिसका तुम्हें लंबे सदियों से इंतजार है। सर वो वाला प्रिज्म बनाओ जो बारहवीं बोर्ड में पढ़े थे। लो वो वाला प्रिज्म बना दिया, वो वाला प्रिज्म बना दिया। लो ये प्रिज्म है और <clears throat> यहां पे लाइट आया, मान लो ये इंसिडेंट रे है। अब इस प्रिज्म का जो रिफ्रैक्टिंग सरफेस है यहां पे नॉर्मल प्लॉट करो तो नॉर्मल क्या होता है सर? अगर इस रिफ्रैक्टिंग सरफेस से नॉर्मल प्लॉट करेंगे तो रिफ्रैक्टिंग सरफेस से परपेंडिकुलर ये लाइन आएगा, रिफ्रैक्टिंग सरफेस से परपेंडिकुलर ये लाइन आएगा। ये इंसिडेंट रे है और रिफ्रैक्टिंग सरफेस से नॉर्मल जो हमने प्लॉट किया वो एंगल ऑफ इंसिडेंट यहां पे आई होगा। ये लाइट जब प्रिज्म के अंदर जाएगा जिसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स म्यू है, ये लाइट जब प्रिज्म के अंदर जाएगा जिसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स म्यू है तो नॉर्मल के पास जाएगा। बताओ इस लाइन पे जाएगा कि नॉर्मल के थोड़ा पास आएगा? नॉर्मल से थोड़ा पास आ जाएगा, ऐसे इस लाइन पे जाके इंसिडेंट करेगा। यहां पे नॉर्मल प्लॉट करो तो ये नॉर्मल होगा। यहां पे angle of incident I, angle of refraction R one मान लेते हैं। यहां पे angle of incident R two मान लेते हैं। चलो ये नॉर्मल से are to पे इंसिडेंट किया। अब यहां पे जब बाहर जाएगा तो ये अपने पाथ पर ही जाएगा या नॉर्मल से और दूर चला जाएगा? नॉर्मल से और दूर चला जाएगा, कहीं लाइट यहां जाएगा। इसको बोलते हैं इमरजेंस रे। इमरजेंस रे मतलब जो बाहर निकला है, फाइनली रिफ्रैक्टेड रे। अब यहां पे एंगल ऑफ प्रिज्म कहां डिफाइंड होगा? ये डिफाइंड होगा एंगल ऑफ प्रिज्म, ये डिफाइंड होगा एंगल ऑफ प्रिज्म। तो प्रिज्म ने इस लाइट को कितनी बार डेविएट किया। प्रिज्म ने इस लाइट को कितनी बार डेविएट किया? इंसिडेंट रे को कितनी बार डेविएट किया? दो बार। एक बार यहाँ डेविएट किया। यहाँ पे कितने एंगल से डेविएट किया बेटा? अगर ये ग्रीन लाइट अपने पाथ को कंटिन्यू करता तो यहाँ जाता ना? हाँ। तो कितने एंगल से डेविएट किया? आई माइनस आर वन। तो पहला डेविएशन हुआ है आई माइनस आर वन, देख लीजिए ध्यान से। हाँ सर सही बात है। दूसरा डेविएशन कितना हुआ है? अगर नॉर्मल से ये एंगल है ई, ये नॉर्मल, नॉर्मल से जितने एंगल पे इमरजेंस हुआ है वो एंगल है ई, तो यहाँ पे डेविएशन कितना हुआ है? तो सर यहाँ पर <clears throat> इस लाइन पे जा रहा था तो ये होगा तुम्हारा डेल्टा टू। तो डेल्टा टू होगा सर ई टोटल में से are to घटा दो, E minus R two, E minus R two, बिल्कुल सही है, एकदम सही और सुंदर जवाब है, एकदम सही और सुंदर जवाब है। I minus R one and E minus R two, देख लीजिए। हम्म, क्लियर है क्या? क्लियर है क्या बेटा? ध्यान से देखिए, I minus R one, E minus R two, ये दोनों डेविएशन सही निकाला क्या? अब टोटल डेविएशन क्या होगा सर? टोटल डेविएशन के लिए तो हमें दोनों को ऐड करना पड़ेगा, तो ऐड कर दीजिए। डेल्टा बराबर होगा delta one plus delta two. Delta one बोलिए, I minus R one, I minus R one plus delta two क्या होगा? E minus R two, E minus R two. तो टोटल डेविएशन आ जाएगा बेटा I plus E minus R one minus R two, ये हो जाएगा आपका टोटल डेविएशन, ये हो जाएगा total deviation I plus E minus R one minus R two. यहाँ से माइनस को अगर आप कॉमन निकाल ले, अगर आप माइनस को कॉमन निकाल ले तो ये आ जाएगा बेटा आई प्लस ई माइनस बाहर चला जाएगा, अंदर में आ जाएगा R one plus R two. ये डेविएशन का फॉर्मूला हो गया, I plus E minus R one plus R two. Clear है क्या ये बात? क्लियर है क्या ये बात? अब ध्यान से देखो, अब ध्यान से देखो, <clears throat> ये बताओ यहां पे नॉर्मल था ना टोटल, ये नॉर्मल था ना, नॉर्मल सरफेस से कितना एंगल बना था? 90, ये 90 बना रहा था। अगर ये 90 है और ये आर वन है तो ये एंगल कितना हो जाएगा? 90 माइनस आर वन, बिल्कुल सही, ये 90 है, ये आर वन है, तो ये क्या हो जाएगा? 90 माइनस आर वन। ये टोटल 90 है, ये are to है, तो ये क्या हो जाएगा? 90 माइनस आर टू। तो in triangle, in that triangle total angle is 180 degree, total angle is 180 degree, तो तीनों का सम 180 डिग्री होगा। ध्यान से बेटा बोर्ड पर देखना, A plus 90 minus R one plus 90 minus R two is equal to 180 degree. 180 degree 90 90 इधर 180 से कैंसिल हो जाएगा। ए बराबर minus R one minus R two उधर चला जाएगा, तो R one plus R two, R one plus R two को हम एंगल ऑफ प्रिज्म ए बोल सकते हैं, प्रिज्म एंगल ए बोल सकते हैं, रिफ्रैक्टिंग एंगल ए बोल सकते हैं। तो यहां पर ध्यान से देखोगे तो डेल्टा बराबर आ जाएगा I plus E, I plus E minus A, क्योंकि R one plus R two को हम ए बोल सकते हैं। तो ये है तुम्हारा टोटल डेविएशन का फॉर्मूला, टोटल डेविएशन का फॉर्मूला। ये है टोटल डेविएशन का फॉर्मूला। डेल्टा बराबर I plus E minus A, simple है, बहुत सिंपल है। यहां पे डेविएशन हो गया तुम्हारा आई माइनस आर वन, यहां पे डेविएशन हो गया ई माइनस आर टू, तो दोनों को ऐड किया I plus E minus R one plus R two, तो ये माइनस कॉमन निकलेगा R one plus R two, R one plus R two की वैल्यू ए है, तो I plus E minus A. यहां पे डेविएशन का जब ग्राफ बनाएंगे आई के साथ, डेविएशन का जब ग्राफ बनाएंगे आई के साथ, तो प्रिज्म से ये डेविएशन का ग्राफ बनता है एंगल ऑफ इंसिडेंस के साथ। अगर एंगल ऑफ इंसिडेंट कम होता है तो डेविएशन ज्यादा होता है, फिर एक डेविएशन मिनिमम आता है, फिर मैक्सिमम आता है। यहां पे एक पर्टिकुलर एंगल ऑफ इंसिडेंस के लिए डेविएशन सबसे कम आता है, क्योंकि यहां पर अगर तुम ढंग से देखो, मान लो <clears throat> एंगल ऑफ इंसिडेंट तुम्हारा आई था, तो डेविएशन कितना आया है, I plus E minus A, ठीक है, ये डेविएशन आया है। अगर एंगल ऑफ इंसिडेंट आई ना रखे, अगर ई रखूं तो sir angle of incidence E रख रहे हो, हां एंगल ऑफ इंसिडेंस ई रख रहे हैं, तो डेविएशन कितना होगा। तो मान लो कि यहां पे इस लाइन पे जो फाइनली रिफ्रैक्टेड रे है, मेरी बात ध्यान से सुनना तभी समझ आएगा। अगर ये रिफ्रैक्टेड रे फाइनल रिफ्रैक्टेड रे है, ये वाला रिफ्रैक्टेड रे तुम्हारा फाइनल रिफ्रैक्टेड रे है, इसी रिफ्रैक्टेड रे पर अगर लाइट इंसिडेंट कराऊं तो जितना एंगल ऑफ इमरजेंस था उतना ही एंगल ऑफ इंसिडेंट रखो, तो इसी लाइट पर रिफ्लेक्ट, इसी लाइन पर लाइट रिफ्रैक्ट होकर यहाँ जाएगा, फिर यहाँ जाएगा, तो डेविएशन कितना आएगा? डेविएशन आएगा E angle of incident E, emergence I minus A. तो अगर यहाँ पे एंगल ऑफ इंसिडेंट आई रखता हूँ तो डेविएशन आ रहा है आई प्लस ई माइनस ए। अगर एंगल ऑफ इंसिडेंट आप यहाँ पे ही रख दूँ तो यहाँ पे ही रखूँगा तो यहाँ पे इमरजेंस आई हो जाएगा, डेविएशन इतना ही रहेगा। तो दो अलग-अलग एंगल के लिए डेविएशन सेम आता है, दो अलग-अलग एंगल के लिए। देखो यहाँ पे कोई इंसिडेंट आई रखोगे तो यहाँ पे इमरजेंस ई होगा, देखो दोनों केस में डेविएशन क्या आएगा, ये आएगा। अगर इसको इंटरचेंज कर दोगे तो भी डेविएशन उतना ही रहेगा। मतलब दो डिफरेंट एंगल ऑफ इंसिडेंट के लिए सेम डेविएशन आता है। और यहाँ पे मिनिमम डेविएशन जो आता है वो तब आता है जब आई बराबर क्या हो जाए, ई हो जाए। आई बराबर ई हो जाए तभी तुम्हारा मिनिमम डेविएशन आता है। Delta minimum from a prism, from a prism when, when I बराबर ई, व्हेन आई बराबर ई, और आई बराबर ई है तो ऑब्वियस सी बात है अगर ये वाला एंगल और ये वाला एंगल बराबर है तो ऑब्वियस सी बात है आर वन आर टू बराबर होगा। हेंस आर वन बराबर आर टू। अगर आर वन आर टू बराबर है तो R one plus R two बराबर हम ए लिखते थे, तो यहाँ पे आर वन बराबर आर टू बराबर ए बाई टू हो जाएगा क्या? क्योंकि R one plus R two A है, R one plus R two क्या है भाई, R one plus R two है, और आर वन और आर टू अगर बराबर हो गया तो ये आधा आधा हो जाएगा दोनों, आर वन बराबर आर टू बराबर ए बाई टू। तो यहाँ से डेल्टा मिनिमम का जो इक्वेशन आएगा वो I plus E minus A को हम लिख सकते हैं, आई और ई बराबर है तो टू आई माइनस ए, ये तुम्हारा डेल्टा मिनिमम का इक्वेशन आ गया। जब तुमसे मिनिमम डेविएशन पूछेगा तो two times of angle of incident minus A आएगा। क्लियर है? क्लियर है? क्लियर है? अब यहाँ पे आइए, <coughs> स्नेल्स लॉ अगर मैं लगाता हूँ at incident point, incident point of prism, incident point of prism, यहाँ पे अगर मैं स्नेल्स लॉ लगाऊँ तो बाहर में एयर है उसकी रिफ्रैक्टिव इंडेक्स वन, तो क्या लिखोगे, one into sine I, one into sine I बराबर, अरे कहाँ जा रहा, वन इंटू साइन आई बराबर mu into sine R, mu into sine R one, ये होगा क्या? हाँ, तो म्यू की वैल्यू यहाँ से क्या आ जाएगी, म्यू की वैल्यू आ जाएगी साइन आई बटा साइन आर, साइन आई बटा sine R. Putting the value of I and R from equation one and two, इसको मैं इक्वेशन वन बोल देता हूँ मिनिमम डेविएशन का, इसको टू बोल देता हूँ। <clears throat> यहाँ पे देखिएगा ध्यान से, putting the value of, putting the value of, पूरा लिख रहा हूँ, value of I and R one, R one R two दोनों बराबर है तो आर बोल दो दोनों को।
Putting the value of R one from equation one and two, from equation one and two, तो म्यू बराबर, ध्यान से देखिएगा, म्यू बराबर ध्यान से देखिएगा, इक्वेशन वन से आई की वैल्यू पुट करो तो आई बराबर क्या आ जाएगा तुम्हारा, ए मान लो उधर ले गया तो delta minimum plus A by two, देखो ए उधर चला गया तो माइनस ए उधर जाएगा तो प्लस है, delta minimum plus A by two, तो म्यू बराबर होगा sine delta minimum plus A by two divided by sine R one. R one की वैल्यू को क्या लिख सकते हैं, A by two, sine A by two. तो ये तुम्हारा वो महा फॉर्मूला है जिससे लेंस का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स आप निकाल सकते हैं। याद करिए, पूरा ड्राइव करके मैंने दिया है, आपने बारहवीं क्लास में लेंस, सॉरी प्रिज्म के लिए फॉर्मूला निकाला होगा जिससे प्रिज्म का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, प्रिज्म का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स म्यू बराबर, प्रिज्म का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स म्यू बराबर sine delta minimum plus A by two divided by sine A by two. याद करिए, ये याद किया था कि नहीं, याद करिए, करिए, करना पड़ेगा, करिए करिए, तो याद करिए। और आगे कंडीशन देखिए, अगर प्रिज्म थिन होता, if prism is very thin, prism is very thin, if prism is very thin, prism बहुत पतला है, मान लो ये प्रिज्म बहुत पतला है, प्रिज्म बहुत पतला है, ये प्रिज्म एंगल है, ये नॉट, प्रिज्म बहुत पतला है मतलब उसका एंगल बहुत स्मॉल है, तो म्यू बराबर क्या होगा, sine delta minimum plus A by two divided by sine A by two. अगर प्रिज्म एंगल ही बहुत छोटा है तो डेविएशन बहुत कम करा पाएगा, ऑब्वियस सी बात है, और डेविएशन बहुत कम करा पाएगा तो यहां से इस पूरे वैल्यू में अगर साइन थीटा बहुत छोटा होता है तो साइन थीटा थीटा हो जाता है, साइन थीटा बहुत छोटा होता है तो साइन थीटा थीटा हो जाता है, तो म्यू बराबर ये टर्म आएगा delta minimum plus A by two divided by A by two, two से टू कट जाएगा, ए को इधर ले जाओ, तो म्यू इंटू ए बराबर डेल्टा मिनिमम प्लस ए, इस ए को और उधर ले जाओ तो डेल्टा मिनिमम बराबर म्यू ए माइनस ए, यहां से ए कॉमन निकाल लो तो यह आ जाएगा mu minus one is equal to delta minimum. तो थिन प्रिज्म के लिए मिनिमम डेविएशन का फॉर्मूला ये आ जाता है, मिनिमम डेविएशन By thin prism, by thin prism is equal to delta minimum is equal to A mu minus one. और हमेशा ना डायमेंशनली याद रखो। मैं पता है गलती क्या करता था पहले, मैं पता है गलती क्या करता था पहले, गलती ये करता था कि मैं डेल्टा मिनिमम ऐसे याद रखता था, डेल्टा मिनिमम बराबर म्यू ए माइनस वन। अबे इतना पागल आदमी हूँ क्या मैं? हाँ, ये डेल्टा एंगल है तो एंगल बराबर तो एंगल आना चाहिए, refractive index angle minus one, तो एंगल में से एक घटाऊँगा तो ये तो अजीब ही हो रहा है। सिंपल सी देखो, यूनिट अगर देखोगे तो डेल्टा मिनिमम एंगल है, एंगल बराबर प्रिज्म एंगल, तो डेल्टा मिनिमम बराबर A mu minus one, delta minimum बराबर ए म्यू माइनस वन। ये कब लगाएँगे? सिर्फ और सिर्फ थिन प्रिज्म के लिए लगाएँगे। ये कब लगाएँगे? सिर्फ और सिर्फ थिन प्रिज्म के लिए लगाएँगे। कब लगाएँगे भाई? थिन प्रिज्म के लिए लगाएँगे। कब लगाएँगे? थिन प्रिज्म के लिए लगाएँगे। सवाल करो, एक prism of refracting angle, refracting angle मतलब दो रिफ्रैक्टिंग सरफेस के बीच का एंगल प्रिज्म एंगल कहलाता है। तो जब से जब भी तुमसे बोले prism of refracting angle 4 degree, मतलब angle of prism 4 degree, made of the material of the refractive index mu बराबर तो दे भाई 1.5, made of a material of refractive index 1.5, made of a material of refractive index 1.5, then find its angle of minimum deviation. Then angle of minimum deviation delta minimum बराबर a mu minus 1। A की वैल्यू बोलो बेटा, a की वैल्यू 4 degree, three by two minus one half, 2 degree is a minimum deviation. Two, दुई degree is a minimum deviation, दुई डिग्री। 8 किसका रे? बुरा ना मानो नीट है। कह रहा सर छुट्टी दे दो, बहुत बुरा लग रहा है। हाँ बुरा लग रहा है बेटा, बुरा ना मानो नीट है, नीट है, बुरा ना मानो नीट है। आओ सवाल करे, बुरा ना मानो नीट है, नीट है, नीट है, बुरा ना मानो नीट है। पढ़ो बेटा नीट है, बुरा ना मानो नीट है, पढ़ लो बेटा नीट है, बुरा ना मानो नीट है। The angle of minimum deviation produced by a 60 degree prism is 40 degree. Calculate the refractive index of the material of the prism. Okay. Angle of minimum deviation produced by a 60 degree prism, मतलब A is equal to 60 degree और minimum deviation produced by the prism is 40 degree. Calculate the refracting, refractive index of the material of the prism. Refractive index of the material of the prism. तो mu is equal to delta minimum plus A by 2 divided by A by 2. अरे साइन कौन लगाएगा? बुरा ना मानो नीट है, पढ़ लो बेटा नीट है, बुरा ना मानो नीट है, बुरा ना मानो, ना मानो, बुरा ना मानो, ना मानो ना बेटा ना मानो। 60 और 40 100 बटा 2, 50 डिग्री क्या होता है? 60 और 40, तो साइन 50 बटा ए कितना है बोलो? 60 है, 30। साइन 53 बटा साइन 30, साइन 30 तो हाफ होता है, और 53 कितना होगा, सॉरी 50 क्या होगा? तो साइन 50 को ऑलमोस्ट 53 डिग्री के आसपास मान लेते हैं। चलो तो 53 डिग्री होता है बेटा फोर बाई फाइव, इसको मान लेते हैं फोर बाई फाइव ऑलमोस्ट, तो दो ऊपर चला जाएगा, आठ बटा पांच के आसपास आंसर आएगा। अरे दो तीन डिग्री ऊपर नीचे चलता है यार, 50 को 53 मान लो ना। साइन 53 डिग्री होता है फोर बाई फाइव। क्लियर है क्या? Next, a ray of light refracted through the prism of angle 60 degree, a ray of light refracted through the prism of angle 60 degree, prism of angle 60 degree मतलब एंगल ऑफ प्रिज्म 60 है। The angle of incident is equal to the angle of emergence, each is equal to 45 degree, मतलब I बराबर E बराबर 45 डिग्री है, मतलब डेल्टा मिनिमम आएगा। Find the refractive index of the material of the prism, refractive index of the material of the prism. अच्छा okay, refractive index of the material of the prism. तो एक बात बताओ, ए हमें पता है 60, जब भी डेल्टा मिनिमम होता है तो हम जानते हैं जो R1 और R2 होता है वो बराबर होता है, क्योंकि I बराबर E है और R1 R2 बराबर होता है A by two, तो ये 30 डिग्री आ जाएगा। ठीक है, मतलब हमें यह पता चल गया कि एंगल ऑफ इंसिडेंट 45 है और एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन तुम्हारा 30 है, तो भाई स्नेल्स लॉ से ही आ जाएगा। बाहर एयर का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स 1 इंटू साइन 45 बराबर mu into sine 30, sine 45 1 by root two is equal to mu into sine 30 half, तो mu is equal to two by root two is equal to root two answer. Oh my god, इतना आसान सवाल कौन पूछता है? Mu is equal to root two is a answer. अच्छा मैं एक सच्चाई बताऊं, पहली बार जब मैं ये पढ़ा रहा था, मतलब शायद पहली बार नहीं, मतलब, आ, अभी मैं ट्वेल्थ में ये पढ़ा रहा था, तो मैंने इसको सॉल्व किया था पूरे 8-10 लाइन में। अब मैंने क्या किया होगा तुम बताओ, मतलब ईमानदारी की भी कोई चीज होती है, मैं ईमानदारी से बता देता हूं भाई। मैं एक बहुत बड़ा चोमूपना किया था इस सवाल में, क्या किया होगा बताओ, चोमूपना बताओ। तो उसने पूछा refractive index of the material of the prism, तो मैंने बोला कि म्यू का फॉर्मूला तो ये होता है sine A plus delta minimum by two divided by sine A by two, ये होता है। अब मुझे ए तो 60 पता है और डेल्टा मिनिमम मैं निकाल लेता हूं, तो डेल्टा मिनिमम मैंने निकाला I plus E minus A, I बोलो 45, ई बोलो 45, तो 90 माइनस 60, तो डेल्टा मिनिमम मैंने निकाल लिया 30। अब मैंने यहां पे रखा तो साइन ए बताओ कितना है 60, प्लस तीस by two divided by sine A की वैल्यू है तुम्हारा साठ, साइन साठ बाई टू। तो यहाँ से sine sixty plus thirty ninety by two sine forty five बटा sine sixty by two sine thirty, sine thirty, sine forty five one by root two, sine sixty, sine thirty half, half चला जाएगा ऊपर, टू बाई रूट टू, ये रूट टू, यहाँ से भी आ गया सॉल्व करके, यहाँ से भी रूट टू आ गया भाई। तो ये तो करने पर प्रूफ भी हो गया ना यार, प्रूफ भी तो हो गया। आप बड़े वाले फॉर्मूले से भी यहाँ पे करके निकालोगे तो वही आंसर आएगा। मजा आ गया कि नहीं आ गया? दो तरीके से आंसर आ रही है रे, दो तरीके से आंसर आ गया अब तुम्हारे आँखों के सामने। कह रहे यूजीपीएम लीडर हाय हाय, जब भी ज्यादा मजदूरी करो यूजीपीएम लीडर हाय हाय, वाह। बाकी यहाँ पे समझ में आया, देखो जब मिनिमम डेविएशन हो रहा है तो आई बराबर ई होगा और आर की जो वैल्यू होगी ना रिफ्रैक्टिंग एंगल वो ए बाई टू होगा, तो खत्म कहानी, ए बाई टू होगा। तो <clears throat> ए दिया है साठ, तो आर की वैल्यू तीस और आई पैंतालीस, तो यहाँ पे आई और आर पता चल गया तो म्यू पता चल जाएगा स्नेल्स लॉ से। हाँ स्नेल्स लॉ से पता चल जाएगा। ये देखो, a prism of refractive index root two has a refracting angle sixty, at what angle must a ray incident on it so that the suffer minimum deviation? हो, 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 हो। अब इसको भी आसानी से करते हैं। Prism of refractive index root two दिया हुआ है, रिफ्रैक्टिंग एंगल साठ है, मतलब एंगल ऑफ प्रिज्म तुम्हारा साठ है। At what angle incident I पूछा है, angle of incident for delta minimum. तो देखो डेल्टा मिनिमम के लिए हमें पता है कि रिफ्रैक्टिंग एंगल होता है ए बाई टू, तो ये तीस हो गया, आर तीस हो गया, डेल्टा मिनिमम के केस में आर तीस हो गया, म्यू पता है तो आई निकाल लो। हाय रे शर्मा गई, मैं तो शर्मा गई, इतना आसान सवाल क्यों पूछी। यहाँ से साइन आई इंटू म्यू बराबर refractive index root two into sine thirty, mu one into sine I बराबर root two sine thirty half, root two से टू कटेगा वन बाई रूट टू, मतलब I is equal to forty five degree answer. एकदम आसान आसान से सवाल पूछ रहा है क्या? The least angle of deviation for the glass prism is equal to the refracting angle. क्या बोला? The least angle of deviation for the glass prism is equal to its refracting angle. Least angle of deviation मतलब डेल्टा मिनिमम, लीस्ट मतलब सबसे छोटा minimum angle of deviation of the glass prism equal to refracting angle, मतलब equal to A, delta minimum equal to A, इसने बोल दिया। The refractive index of the glass is 1.5, then the angle of prism is, हाँ? हाँ? Angle of prism, the angle of prism is, angle of prism, least angle of deviation of the prism is equal to the refractive angle. The refractive index of the glass is 1.5. The angle of the prism is, अच्छा हाँ ए पूछा है, angle of prism is मतलब ए पूछा है, म्यू दिया है, तो म्यू इज इक्वल टू होता है साइन आई, क्या होगा, आई के बराबर होगा। ए पूछा है, डेल्टा मिनिमम हमको दे दिया लेकिन आई नहीं दिया ना। I plus delta minimum by 2 divided by sine A by 2। I नहीं दिया यार, म्यू तो चलो थ्री बाई टू दिया है, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स थ्री बाई टू दिया है, तो ये हो जाएगा three by two is equal to sine delta minimum को हम ए रख सकते हैं, डेल्टा मिनिमम को ए रख सकते हैं। कुछ तो गलत है, आई कहां दिया इसने? The least angle of deviation, least angle of deviation में आई ई के बराबर हो जाएगा, लेकिन वो दिया नहीं है। एक मिनट रुको, तो डेल्टा मिनिमम बराबर I two I minus A, two I minus A, और डेल्टा मिनिमम ए दिया हुआ है, डेल्टा मिनिमम ए है, तो ए बराबर टू आई माइनस ए, ओ भाई साहब माइनस ए आ गया तो टू ए बराबर टू आई, मतलब आई बराबर ए। ओ भाई साहब, ओ भाई साहब, आई बराबर तो ए निकला। देखो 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 देखो, डेल्टा मिनिमम का क्या डेफिनेशन होता है? डेल्टा मिनिमम होता है two I minus A, delta minimum होता है two I minus A. Delta minimum को हम ए लिख सकते हैं, तो डेल्टा मिनिमम को हमने ए लिख दिया, इधर ए, इधर two I minus A, minus A उधर चला गया, टू ए बराबर टू आई, आई बराबर ए। समझ में आया? चलो अब म्यू बराबर हम लिखते हैं sine I plus delta minimum by two divided by sine A by two. Mu की वैल्यू थ्री बाई टू, ठीक है, और आई बराबर ए है <clears throat> तो आई बराबर ए और डेल्टा मिनिमम भी ए, तो ये A A two A by two मतलब साइन ए, ऊपर में बचेगा साइन ए, नीचे आएगा साइन ए बाई टू।
अब हाफ एंगल फॉर्मूला यूज करेंगे। साइन ए को हम लिख सकते हैं two sine A by two into cos A by two divided by sine A by two. Sine A by two से साइन ए बाई टू कटेगा, दो को इधर ले आओ तो ये बचेगा तीन बटा चार बराबर कॉस ए बाई टू। तो कॉस को इधर लाओगे तो कॉस इनवर्स, तो ये आ जाएगा A is equal to two cos inverse three by four. बढ़िया सवाल, ये आएगा जवाब तुम्हारा। ए बराबर two cos inverse three by four, A बराबर two cos inverse three by four, exactly A answer match कर गया, एग्जैक्टली ए आंसर मैच कर गया। देखो ध्यान से, एग्जैक्टली ए आंसर मैच कर गया, देखो ध्यान से। क्लियर है क्या ये बात? चलिए नेक्स्ट देखिए। Light ray of angle of incident 40 degree, light ray of angle of incident 40 degree मतलब इंसिडेंट एंगल 40 डिग्री पे आया। Emergence from the prism is minimum deviation, मतलब मिनिमम डेविएशन में इमरजेंस हुआ है तो ई होगा 40 डिग्री, ये डेल्टा मिनिमम हो गया। What is the angle of incident on the second surface? अच्छा बेटा, what is the angle of incidence on the second surface? Prism angle दिया क्या? Light ray of angle of incident 40 degree emerge from the prism in a minimum deviation position, then what is the angle of incident on the second surface? Hmm. Second surface पे एंगल ऑफ इंसिडेंस पूछा है। Okay okay okay. Light ray of angle of 40 emerges from the prism in a minimum deviation position. What is the angle of incident on the second surface? Minimum deviation position में क्या होता है कि जो तुम्हारा आई है, ठीक है, वही तुम्हारा आर होगा। मतलब ये 40 डिग्री है तो ये भी 40 डिग्री ही होगा। और ये तुमसे आर पूछा है, म्यू दिया है क्या? म्यू देता तो आर निकालना आसान था। Angle of incident on the second surface, second surface पे एंगल ऑफ इंसिडेंट ये आर पूछा है, तो आर बराबर तो ए बाई टू हो जाएगा, आर बराबर ए बाई टू हो जाएगा। Minimum deviation position two I minus A, delta minimum is equal to होता है टू आई माइनस ए। ए को हम लोग लिख सकते हैं टू आर, डेल्टा मिनिमम नहीं दिया ना, इनकम्प्लीट है सवाल।
डी कैसे भाई? ये सवाल मुझे इनकम्प्लीट लग रहा है। What is the angle of incident on the second surface? Second surface पे एंगल ऑफ इंसिडेंट मतलब ये आर पूछा है। अब आर कैसे निकालोगे यहाँ पे? स्नेल्स लॉ अप्लाई करने के लिए म्यू चाहिए ना, यहाँ पर म्यू चाहिए ना, म्यू नहीं दिया ना, म्यू चाहिए कि नहीं चाहिए बताओ। The light is incident on the equilateral prism. Equilateral prism जब बोले तो एंगल ऑफ प्रिज्म 60 डिग्री हो गया। Equilateral prism at angle of incident 60 degree, angle of incident 60 degree, then find R1, R2, E and D deviation if the refractive index of the prism is root three. Refractive index दे दिया, ए दे दिया, आई दे दिया, तो सबसे पहले तुमसे पूछा आर वन, are to, सब कुछ निकाल सकते हो, कोई खास बात नहीं है, बहुत आसान सवाल है। अब कुछ होमवर्क दे देता हूं बेटा, ये तुम कर लेना, आसान चीज है। अच्छा चलो एक नीट 2016 का सवाल कर लो फिर चले जाना। <clears throat> एक सवाल है नीट 2016 का, वो कर लो फिर चले जाना, मैं नहीं रोकूंगा। नीट 2016 का सवाल है, कर लो एक बार। The angle of incident on the ray of light at a refracting surface of the prism is 45 degree. The angle of incident for a ray of light at a refracting surface of the prism, at the refracting surface of the prism, angle of incident 45 degree दिया है। The angle of prism is 60 degree, angle of prism is 60 degree. If the ray suffer minimum deviation through the prism, then angle of minimum deviation and the refractive index of the material of the prism will be. हाँ, तो एंगल ऑफ मिनिमम डेविएशन पूछा है, तो डेल्टा मिनिमम होता है two I minus A, two into पैंतालीस माइनस साठ, तो नब्बे माइनस साठ बराबर तीस, डेल्टा मिनिमम तीस आ गया, डेल्टा मिनिमम तीस आ गया, ये तीस और ये तीस बोले। Refractive index of the prism बोला है mu is equal to sine delta minimum तीस प्लस ए की वैल्यू साठ by two divided by sine sixty by two, sixty plus thirty ninety by two sine forty five, sine forty five बटा sine sixty by two sine thirty, sine thirty. तो म्यू बराबर आ जाएगा sine forty five one by root two, sine thirty half, ये कटेगा नीचे आएगा रूट टू, रूट टू ऊपर चला जाएगा, mu is equal to root two. क्या डायरेक्ट फॉर्मूले पे बेस्ड सवाल था? आंसर डी आ रहा है बेटा, क्या डायरेक्ट फॉर्मूले पे बेस्ड सवाल था? Delta minimum two I minus A होता है, आई और ए बता दिया था, म्यू का फॉर्म, म्यू का फॉर्मेट में आंसर रख दो। ये देखो 2015 का सवाल है, नीट में एक सवाल आपको प्रिज्म से मिलेगा ही इस साल, 100% प्रिज्म से एक सवाल मिलेगा, मैं कह के देता हूं। The refractive angle of the prism is A and the refractive index of the material of the prism is cot A by 2, then angle of minimum deviation. एकदम फॉर्मूले पे बेस्ड सवाल पूछते हैं। The refracting angle of the prism is A, refracting angle of the prism is A, mu is equal to A. The refractive index of the material of the prism is cot A by 2. Mu, sorry, refracting angle of the prism is A, angle of prism A दे दिया है, and the refractive index of the material of the prism is cot A by 2. Mu is equal to cot A by 2 दिया हुआ है। Then angle of minimum deviation, angle of minimum deviation क्या होगा? क्या पूछा बेटा? एंगल ऑफ मिनिमम डेविएशन क्या होगा? तो एंगल ऑफ मिनिमम डेविएशन होता है delta minimum, delta minimum is equal to mu is equal to sine A plus delta minimum by 2 divided by sine A by 2। Mu की वैल्यू रख दो और ए की वैल्यू रख दो, यहां से निकल जाएगा। कुछ सवाल है ये कर लेना बेटा, होमवर्क में देता हूं तुम्हें, ये कर लेना। बाकी हम आपको प्रिज्म पे और सवाल कल करा देंगे, क्योंकि प्रिज्म पे बहुत सारे सवाल एग्जाम में पूछे गए हैं। चलिए कल मिलते हैं, मैं भी थक गया हूं, बिना खाए पिए पढ़ा रहा हूं सुबह से। चलो बाय एंड बाय।